नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका study for civil services में। फ्री वीडियो के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और ऑल नोटिफिकेशन को जरूर ऑन कर लेना। हमारा फ्री वाला टेलीग्राम ये वाला ग्रुप जरूर से जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा।
Study for civil services के bilingual monthly current affair के वीडियो में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है एक बार फिर से। October 2020 मंथ के सारे इंपॉर्टेंट current affairs को पहले section वाइज फिर एमसीक्यूज के फॉर्म में हमेशा की तरह डिस्कस करेंगे। स्टार्ट कर विभिन्न एग्जाम्स के लिए study for civil services के पेड ग्रुप्स चल रहे हैं, आप उनको ज्वाइन कर सकते हैं। इन दो गिवन नंबर पर किसी भी ग्रुप की जानकारी आप प्राप्त कर सकते हैं। यूपी ट्रिपल एस सी लोअर का हमारा ग्रुप चल रहा है, ईपीएफओ का चल रहा है, bpsc प्री मेंस का चल रहा है, यूपीपीसीएस 2021 के लिए स्पेशल बैच जो है शुरू हो चुका है, आप इसको ज्वाइन कर सकते हैं। हमारा फ्री वाला टेलीग्राम ग्रुप अदर अपडेट्स के लिए जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। तो section वाइज में सबसे पहले एग्रीमेंट्स पर बात करेंगे। पीएफसी यानी पावर फाइनेंस कॉर्पोरेशन लिमिटेड ने ऊर्जा मंत्रालय के साथ एक प्रदर्शन आधारित समझौता किया है, यानी कि कह सकते हैं टारगेट सेट किया है अपना। तो टारगेट कितना है, भारत सरकार ने निर्धारित किया है कि छत्तीस हजार करोड़ रुपए की आय जो है पीएफसी यानी पावर फाइनेंस कॉर्पोरेशन लिमिटेड से आनी चाहिए। ये दोनों के बीच समझौता हुआ है। तो बस इतना आपसे पूछ सकते हैं कि पावर फाइनेंस लिमिटेड ने कितना लक्ष्य रखा है राजस्व प्राप्ति का इस मेमोरेंडम में, तो ये है छत्तीस हजार करोड़ रुपए बस। उसके बाद नीति आयोग से संबंधित कोई भी जो है अपडेट्स आप नहीं छोड़ेंगे। यूपीपीसीएस की अगर आप तैयारी कर रहे हैं तो नीति आयोग पर नजर रखना जरूरी है, स्टैटिक उसके पोर्शन पर भी और करंट पर भी। तो नीति आयोग और नीदरलैंड कॉन्सुलेट यानी दूतावास ने एक स्टेटमेंट ऑफ इंटेंट साइन किया। स्टेटमेंट ऑफ इंटेंट किस बारे में है? एनर्जी ट्रांजिशन एजेंडा पर और डीकार्बनाइजेशन पर। ठीक है, अगर सवाल बना तो ये बन सकता है कि नीदरलैंड के साथ किस तरह के स्टेटमेंट ऑफ इंटेंट पर हस्ताक्षर हुए नीति आयोग के साथ, डीकार्बनाइजेशन इसको बोलेंगे हिंदी में भी, और एनर्जी ट्रांजिशन एजेंडा। ठीक है, पेरिस एग्रीमेंट के जो भी पोस्टुलेट्स हैं उसको पूरा करने के लिए नीति आयोग ने नीदरलैंड के साथ साथ किया है। इस बार आवाज़ कान में चुभ रही होगी थोड़ी, उसके लिए माफ़ी चाहेंगे, जुकाम है यहाँ पर, लेकिन पूरी कोशिश है कि आपको हर चीज़ हर शब्द स्पष्ट रूप से समझ में आए। टाटा स्टील के साइंटिस्ट ने समझौता यहाँ पर किया है सीएसआईआर के साथ, काउंसिल ऑफ, आप जानते हैं इसका क्या फुल फॉर्म है, औद्योगिक अनुसंधान परिषद है, council for scientific industrial research CSIR का फुल फॉर्म हो गया। शेखर मांडे इस समय अध्यक्ष हैं। आगे बढ़ते हैं, इसमें समझौता किस बारे में हुआ? समझौता हुआ है carbon capture utilisation and storage पर, सीसीयूएस पर। ज़्यादा बहुत इंपॉर्टेंट नहीं है। शहरी विकास मंत्रालय ने स्ट्रीट फूड वेंडर्स को ऑनलाइन लाने के लिए स्विगी के साथ हाथ मिलाया है। ये जो स्वनिधि स्कीम आप सुन रहे हैं लॉकडाउन के बाद से लगातार, इसके बारे में जो ये स्ट्रीट वेंडर्स के लिए यानी कि जो पथ पर विक्रेता होते हैं, सड़कों पर जो सामान बेचने वाले, किसी भी तरह के विक्रेता हैं, चाहे खाद्य विक्रेता हों चाहे छोटा-छोटा सामान बेचते हों, लॉकडाउन से उनका जो धंधा बंद हो गया था उसको रिवाइव करने के लिए दस हज़ार रुपये का जो वर्किंग कैपिटल दे रही है सरकार, केवल सात परसेंट वार्षिक ब्याज पर। तो आपको वैसे तो पता है कि उसमें कौन जो है उसको इम्प्लीमेंट कर रहा है? Ministry of housing and urban affairs कर रहा है, लेकिन इसको बड़े पैमाने तक फैलाने के लिए जिससे ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को लाभ मिले। लाभ देने का लक्ष्य सरकार का कितना है? पचास लाख स्ट्रीट वेंडर्स को लाभ पहुंचाएँगे, लेकिन इतनी जल्दी इतने लोगों तक एक्सेस कैसे हो सकता है? क्योंकि छोटा व्यापारी जो है, ज़रूरी नहीं कि उसके पास स्मार्टफोन हो और वो वेब पर इतना एक्टिव हो। तो इसमें स्विगी के साथ पार्टनरशिप किया है। स्विगी के साथ मिल करके ये स्वनिधि स्कीम का लाभ पहुँचाने के लिए, क्योंकि स्विगी जो है, इससे छोटे छोटे स्ट्रीट वेंडर्स जुड़े हुए हैं, जो अपना सामान बेचते हैं खाने पीने का। तो इसकी मदद से इन शहरों में, पहले जो है पाँच शहरों में पायलट तौर पर इसको चलाया जाएगा, अहमदाबाद, चेन्नई, दिल्ली, वाराणसी, इंदौर। यहाँ पर विक्रेताओं को जोड़ने का काम करेगा लोन दिलाने का काम करेगा स्विगी, ठीक है? उसके बाद आ जाते हैं एनसीईआरटी बुक्स जो है साइन लैंग्वेज में कन्वर्ट की जाएँगी। साइन लैंग्वेज काफ़ी पॉपुलर टर्म रहा था, आप अगर देखें 2019 में भी 2020 में भी। तो अगर आप आने वाले बीयू पेपर को देने वाले तो साइन लैंग्वेज पर शॉर्ट नोट लिखने के लिए तैयार रहिएगा 25 या 50 शब्द का। तो साइन लैंग्वेज पता होना चाहिए। आप बताइए हमको ये कमेंट करके कि 2019 को या 2020 को किस वर्ष को ईयर ऑफ़ साइन लैंग्वेजेस के रूप में किस बड़े ऑर्गेनाइजेशन ने माना है? अगर आपको ये पता है तो मतलब आप अपडेट रहते हैं current affairs से। फ़िलहाल इस पर आते हैं। सामाजिक न्याय एवं अधिकारिता मंत्रालय ने बधिर बच्चों के लिए शैक्षणिक सामग्री को उनके समझने योग्य प्रारूप में बनाने के लिए भारतीय सांकेतिक भाषा अनुसंधान एवं प्रशिक्षण केंद्र और ये एनसीईआरटी के साथ समझौता किया है कि एनसीईआरटी बुक्स को साइन लैंग्वेजेस में कन्वर्ट किया जाए, जिससे जो बधिर बच्चे हैं, जो जो कह सकते हैं हियरिंग इम्पेयर्ड बच्चे हैं, वो भी एनसीईआरटी बुक्स को पढ़ सके, अच्छे से पढ़ सके, ठीक है? आपको लगेगा कि अगर बधिर है तो वो तो पढ़ भी सकता है आँखों से, लेकिन साइन लैंग्वेज जो ज़्यादातर यूज़ करता है कि जो इम्पेयर्ड पर्सन होता है हियरिंग इम्पेयरमेंट से जूझ रहा पर्सन उसका स्किल्स अच्छी होती है साइन लैंग्वेज में। तो साइन लैंग्वेज में अगर बुक्स अवेलेबल हो पाएँगी तो काफ़ी उनको सही रहेगा। अमेजन ने आईआरसीटीसी के साथ समझौता कर लिया है। जैसे पेटीएम में आईआरसीटीसी की सर्विसेज़ अवेलेबल हैं, अब अमेजॉन पे ऐप पर भी अवेलेबल होंगी। ट्रेन की टिकट जो है अमेजॉन पे का जो ऐप आता है उससे खरीदी जा सकेगी, ठीक है। उसके बाद माइक्रोसॉफ्ट और ये जो अखिल भारतीय तकनीकी परि, शिक्षा परिषद है, इसने समझौता किया है। हम इसके बारे में वैसे तो सितंबर में भी ग्लिम्प्स देख चुके हैं कि माइक्रोसॉफ्ट जो है एक लाख करीब छात्रों को प्रशिक्षित करना चाहता है किस क्षेत्र में, इंटरनेट ऑफ थिंग्स के क्षेत्र में, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस एआई के क्षेत्र में, डेटा साइंस और क्लाउड कंप्यूटिंग के क्षेत्र में, ठीक है। तो उसी में पहल की जा रही है कि माइक्रोसॉफ्ट यहाँ पर कोर्सेस अवेलेबल करवाएगा छात्रों को इनके साथ मिलकर के, अखिल भारतीय तकनीकी शिक्षा परिषद के साथ मिलकर के, ठीक है। एक डिजिटल फर्स्ट प्रोग्राम चलता है भारत में, उसके तहत मास्टर कार्ड ने समझौता किया है एटलांटिस के साथ। एटलांटिस क्या है? एटलांटिस एक फाइनेंशियल टेक्नोलॉजी कंपनी है जिसका हेडक्वार्टर सिंगापुर में है।
मास्टर कार्ड इनके साथ मिलकर के कुछ सॉल्यूशंस उपलब्ध करवाएगा, जिससे best in class digital banking experience मिल सके यहाँ के लोगों को। ये जो ये best in class digital banking services का लाभ ले सकें यहाँ के लोग भारत में, उसके लिए एटलांटिस के साथ समझौता किया है मास्टर कार्ड ने। बस इतना आपको याद, याद रखना है किस प्रोग्राम के तहत, डिजिटल फर्स्ट प्रोग्राम के तहत। ये कीवर्ड्स हैं, क्वेश्चन इन्हीं से बनते हैं यूपीपीसीएस में। हाईवे इंफ्रास्ट्रक्चर की बेहतरी के लिए IT Jodhpur national highway authority of India ने एमओयू यहाँ पर साइन किया है, बस इतना आपको याद रखना है। उसके बाद भारतीय डाक यानी इंडिया पोस्ट और अमेरिकी डाक सेवा ने पोस्टल शिपमेंट पर समझौता किया है। कुल मिलाकर यह है कि जानकारी साझा हो सकेगी इंडिया पोस्ट और यूएस पोस्टल सर्विसेज के बीच। जैसे यूएस से अगर कोई सामान वहाँ पर जो है इंडिया में आना है, इंडिया से यूएस में जाना है, तो सामान के पहुँचने से पहले इलेक्ट्रॉनिक एक्सचेंज हो जाए कस्टम डेटा का, जिससे ईजी जो प्रोक्योरमेंट है हो सके और ट्रांजिट ईजी हो। ठीक है, मतलब सामान पहुँचने से पहले डिटेल पहुँच जाए, जिससे कोई दिक्कत ना हो। एसबीआई कार्ड ने समझौता किया है डीएमआरसी के साथ, मतलब डीएमआरसी में जो स्मार्ट मेट्रो कार्ड चलता है उसके लिए है कि आप जो है मेट्रो कार्ड बनवाएंगे डीएमआरसी का, वो ये एसबीआई कार्ड से समर्थित होगा। अगर उसमें बैलेंस जो है कम चला जाता है सौ रुपये से, तो दो सौ रुपये का टॉपअप अपने आप हो जाएगा, आपके खाते से पैसे कट जाएंगे, जिससे आप जो है अगर मेट्रो में ट्रैवल करते रहते तो आपको कोई दिक्कत ना हो। ये छोटा सा सर्विस वाला है। ये सब क्वेश्चन जो है वनडे एग्जाम में आ जाते हैं कभी कभी, तो ऐसा नहीं है कि हम खाली यूपीपीसीएस पर ही करेंगे, अगर कोई इधर उधर के एग्जाम की भी तैयारी कर रहा है तो उसको भी यहाँ से कंटेंट मिल जाएगा। माइक्रोसॉफ्ट और एनएसडीसी ने जो है एक लाख महिलाओं को डिजिटली कौशल बनाने का समझौता किया था। तो ये सब चीज़ें जो है ये लॉकडाउन जब खुला था तो ये हमने देखी थी, एक बार फिर से इसको रिमाइंड किया जा रहा है। इसमें हमसे पूछ सकते हैं कि एनएसडीसी के साथ मिलकर के कौन सी कंपनी या फर्म जो है एक लाख विमेन को डिजिटली स्किल बनाएगी, उनका डिजिटल कौशल बढ़ाएगी, तो वो है माइक्रोसॉफ्ट। ये पूछ लिया जाता है कभी कभी। ठीक है, आगे बढ़ते हैं हम लोग। आईआईटी कानपुर और एएसआई यानी आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया ने स्मारकों की बहाली के लिए इटालियन जो दो इंस्टीट्यूट्स हैं उनके साथ समझौता किया है। उन इंस्टीट्यूट्स का नाम क्या है? एक का नाम है आपका सॉप्रिटेंडेंजा आर्कियोलॉजा और फोस्कारी यूनिवर्सिटी जो है, ये दोनों जो वहाँ पर पड़ती हैं वेनिस में, उनके साथ समझौता हुआ है। ये इटली की दो university IIT Kanpur, archaeological survey of India, ये तीनों मिलकर के भारत में जो आपके स्मारक हैं एएसआई के, उनके बहाली का, उनके जीर्णोद्धार का, उनके रिनोवेशन पर काम करेंगे। अपॉइंटमेंट्स देख लेते हैं यहाँ पर, महत्वपूर्ण नियुक्तियां और जो भी उनके बारे में जानना ज़रूरी है। नीतू डेविड की नियुक्ति हुई है। ये पांच सदस्यीय महिला राष्ट्रीय चयन पैनल बनाया गया है। तो ये पैनल क्या काम करेगा? ये पहली बात तो बीसीसीआई ने बनाया है। बीसीसीआई क्या है? भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड है। तो यहाँ पर जो लक्ष्य है इसका यही है कि जो महिला टूर्नामेंट होते हैं, महिला अंतर्राष्ट्रीय या फिर राष्ट्रीय या फिर लीग लेवल के टूर्नामेंट होते हैं, उसमें भारत का प्रदर्शन अच्छा करने के लिए अच्छे खिलाड़ियों का चयन करने के लिए, ठीक है। तो इसमें जो हेड है उनका नाम बस जरूर ध्यान रखिएगा, नीतू डेविड। बाकी मेंबर्स का नाम भी हमने दे दिया है। इनका सबसे पहला काम क्या होगा कि आईपीएल प्लेऑफ के साथ साथ नवंबर 2020 में यूएई में जो महिला टी ट्वेंटी चैलेंज आयोजित होने वाला है उसके लिए यहाँ पर अच्छे खिलाड़ियों का चयन करना, अच्छी महिला खिलाड़ियों का चयन करना। सुनील सेठी जो है खादी और ग्रामोद्योग आयोग केवीआईसी के नए परामर्शक यानी एडवाइजर नियुक्त किए गए हैं, जो कि already fashion design council of India के चेयरपर्सन हैं इस समय। ये सुनील शेट्टी इनको नहीं समझेंगे, सुनील सेठी ये अलग पर्सन है, ठीक है, शेट्टी नहीं है ये। सुनील शेट्टी जो है वो नाडा के ब्रांड एम्बेसडर हैं, बनाए हुए हैं, ठीक है। मतलब नेशनल एंटी डोपिंग जो एजेंसी है उसके वो ब्रांड एम्बेसडर हैं सुनील शेट्टी, उनके बारे में बात कर चुके हैं हम। पी डी वाघेला, ये कैबिनेट की नियुक्ति समिति ने जो है इनको ट्राई का बना दिया है आपका अध्यक्ष, ठीक है, ट्राई का चेयरपर्सन बना दिया है। ट्राई का मतलब क्या हुआ? ट्राई का है telecommunication regulatory authority of India. Telecommunication regulatory authority of India आप जान, अगर नहीं जानते तो आपको पता चल गया कि इसके अध्यक्ष ये हैं पी डी वाघेला। अगर आपसे पूछ लें कि इंश्योरेंस रेगुलेटरी अथॉरिटी बॉडी जो है I R D A I जो है उसके कौन है, तो उसके कौन है? सुभाष चंद्र खुंटिया हैं, ठीक है, उनका नाम ध्यान रखिएगा। वो जो है 2018 में बने थे, अभी भी अपने पद पर बने हुए हैं। Insurance regulatory development authority of India के जो हेड हैं वो हैं Subhash Chandra Khuntia. Film and television institute of India F T I I की सोसाइटी के अध्यक्ष और F T I I governing council के चेयरपर्सन बना दिए गए हैं डायरेक्टर शेखर कपूर। शेखर कपूर की कई सारी फिल्में जैसे मिस्टर इंडिया वगैरह, ठीक है, तो ये अब इस पद पर आ गए हैं। चरणजीत सिंह अत्रा जो हैं ये भारतीय स्टेट बैंक के नए फाइनेंशियल ऑफिसर बन गए हैं, सी एफ ओ जो बोलते हैं चीफ फाइनेंशियल ऑफिसर, ठीक है, ये बन गए हैं चरणजीत सिंह अत्रा। दिनेश कुमार खारा ये बन गए हैं नए चेयरपर्सन। रजनीश कुमार जो अभी तक चेयरपर्सन थे एसबीआई के, उन्होंने, उन्होंने इनको मतलब वो चले गए हैं, दिनेश कुमार खारा आ गए हैं। ये है कुल मिलाकर के। आ, वैसे सारे बैंकों का नहीं मैं बताता हूँ ना कभी आता है, लेकिन एसबीआई बड़ा बैंक है, इसका पूछ सकते हैं, इस वजह से हमने इसको किया है यहाँ पर। वरिष्ठ आईपीएस अधिकारी जो है एम ए गणपति, ये नागरिक उड्डयन सुरक्षा ब्यूरो यानी कि सिविल एविएशन सिक्योरिटी ब्यूरो के अब डायरेक्टर यानी महानिदेशक बन गए हैं। जे वेंकट रमू जो है ये आईपीपीबी यानी कि इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक के नए प्रबंध निदेशक और मुख्य कार्यकारी अधिकारी बन गए हैं। सुरेश शेट्टी को इन्होंने रिप्लेस कर लिया है, ठीक है। तो अब जे वेंकट रमू है इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक के आपके प्रबंध निदेशक और मुख्य कार्यकारी अधिकारी यानी सीईओ और मैनेजिंग डायरेक्टर बोथ। नीलेश शाह ये दोबारा association of mutual funds in India के प्रेसिडेंट बनाए गए हैं। इनका कार्यकाल अब बढ़ा दिया गया। ये पहले भी थे, ये री अपॉइंट हुए हैं। राजेश कुमार छिब्बर जो हैं जम्मू कश्मीर बैंक के अध्यक्ष और सीएमडी बनाए गए हैं। भारत पे ने जो अपना अभियान चलाया था उसमें 11 क्रिकेट स्टार्स को अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया है, उनके नाम लिखे हुए हैं। जो टीम भारत पे है वो एडवर्टीजमेंट करते हैं, हम हैं टीम भारत पे जो हर देश के दुकानदार के साथ खड़े हुए हैं। मुझे लगा कि ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन ये सब चीज़ें पूछ ली जाती हैं। आपसे यही पूछ लेंगे कि बताइए इसमें कितने क्रिकेट स्टार्स को ब्रांड एम्बेसडर बनाया है, तो वो है ग्यारह, ठीक है।
गुरदीप सिंह जो है नेशनल थर्मल पावर कॉरपोरेशन यानी एनटीपीसी लिमिटेड के अध्यक्ष और प्रबंध निदेशक बन गए हैं, मैनेजिंग डायरेक्टर और चेयरपर्सन। उसके बाद विशाल वी शर्मा जो है राजदूत के पद के साथ संयुक्त राष्ट्र शैक्षिक वैज्ञानिक और सांस्कृतिक संगठन यानी यूनेस्को में जो भारत का स्थायी प्रतिनिधिमंडल है उसके अगले स्थायी प्रतिनिधि बन गए। ये बहुत बड़े पद होते हैं। आप देखेंगे कि यूएन के लिए जो हमारे जो परमानेंट रिप्रेजेंटेटिव होते हैं उनके नाम पूछ लिए जाते हैं, और जो यूनेस्को के लिए होते हैं, यूनिसेफ के लिए होते हैं, तो विशाल वी शर्मा का नाम ध्यान रखिएगा। ये यूनेस्को में जो भारत का स्थायी प्रतिनिधिमंडल है उसके अगले स्थायी प्रतिनिधि बन गए हैं। उन्होंने जावेद अशरफ को रिप्लेस किया है। ग्रेट ब्रिटेन के डॉक्टर माइकल ईरानी ये जो है अंतर्राष्ट्रीय भारोत्तोलन महासंघ के अंतरिम अध्यक्ष बने हैं, यानी इंटरिम प्रेसिडेंट, ठीक। उसके बाद एडवोकेट रोहन जेटली जो कि अरुण जेटली के बेटे हैं, इनको जो है बनाया गया है डीडीसीए का president. Delhi and district cricket association के प्रेसिडेंट बने हैं रोहन जेटली। उसके बाद अजय कुमार भल्ला ये जो गृह सचिव हैं, मंत्रिमंडल ने इनका कार्यकाल बढ़ा दिया। इनका कार्यकाल वैसे तो खत्म होना था नवंबर 2020 में, लेकिन अब 22 अगस्त 2021 तक बढ़ा दिया गया है, ठीक है। ये मतलब अब गृह सचिव बने रहेंगे 22 अगस्त 2021 तक। भारतीय राजनयिक डॉक्टर नीना मल्होत्रा ये जो है सैन मरीनो गणराज्य में भारत की अगली राजदूत बना दी गई हैं। उसके बाद सुशील कुमार सिंघल ये सोलोमन द्वीप में अगले राजनयिक बनाए गए हैं। उसके बाद बिमल जुल्का ये federation of Indian fantasy sports के अध्यक्ष बनाए गए हैं। बिमल जुल्का का नाम आपने सुना होगा, ये मार्च में चीफ इंफॉर्मेशन कमिश्नर सीआईसी बनाए गए थे, लेकिन 29 अगस्त को फिर रिटायर हो गए। तो फाइनली यहाँ पर अब मतलब सेंट्रल इंफॉर्मेशन कमीशन में कोई सीआईसी नहीं है, ठीक है। तो ये जो है यशवर्धन कुमार सिन्हा, ये जो इस समय हेड जो इंफॉर्मेशन कमिश्नर है, यही इस समय सीआईसी बने हुए हैं, चीफ इंफॉर्मेशन कमिश्नर यही कहे जा रहे हैं, श्री यशवर्धन कुमार सिन्हा। अभी ऑफिशियली ये शायद बना दिए जाएंगे सीआईसी, ठीक है। अवार्ड्स एंड ऑनर्स देख लेते हैं हम लोग। अवार्ड्स पहला है यहाँ पर गैर संक्रामक रोग की रोकथाम और नियंत्रण के लिए ये यूनी आई ए टी एफ पुरस्कार जो है ये केरल को मिला है, ठीक है। ये किसने दिया है? संयुक्त राष्ट्र इंटर एजेंसी टास्क फोर्स ने, United Nations inter agency task force U N I A T F, और केरल को ये पुरस्कार मिला है। केरल के जो स्वास्थ्य मंत्री उनको पहले ही जो है सम्मानित कर चुका है यूएन। तो केरल ने पुरस्कार गैर संक्रामक रोगों से संबंधित सतत विकास लक्ष्यों की दिशा में अपने उत्कृष्ट योगदान के लिए इसको जीता है। तो यूएन का ये काफ़ी प्रेस्टिजियस अवार्ड है इस मामले में। यूएन ने ये अवार्ड केरल को दिया है और छः अदर हेल्थ मिनिस्ट्रीज को दिया है पूरे वर्ल्ड के देशों के स्वास्थ्य मंत्रालयों को, ठीक, स्वास्थ्य विभागों को मतलब। उसके बाद अखिल भारतीय फुटबॉल महासंघ पुरस्कार में आप football man of the year और football women's of the year का पुरस्कार याद रख सकते हैं। विमेंस ऑफ द ईयर में संजू यादव और गुरप्रीत सिंह यहाँ पर बने हैं men's men's footballer of the year. बस इतना आप याद रख सकते हैं अखिल भारतीय फुटबॉल महासंघ के पुरस्कारों में। अब बढ़ जाते हैं हम लोग आगे। गान सामा साम्राज्ञी लता मंगेशकर पुरस्कार ये किसे मिला है? ये मिला है उषा मंगेशकर को। महाराष्ट्र राज्य सरकार का जो कल्चरल डिपार्टमेंट है वो ये पुरस्कार देता है। उषा मंगेशकर को मिला है ये लता मंगेशकर पुरस्कार। सोनू सूद को ये पुरस्कार मिला है फाइनली। ये प्रतिष्ठित SDG special humanitarian action award है। यूपीपीसीएस का कोई भी एग्जाम हो 2021 के एंड तक ये अवार्ड जरूर पूछा जाएगा, याद रख लीजिएगा। सोनू सूद को मिला है, किसने दिया है? ये यूएनडीपी ने दिया है, ठीक है। और क्यों दिया है वो सभी आपको जानते हैं, सब चीज़ें ट्रेंडिंग में रही हैं, जिस तरीके से उन्होंने घर पहुंचाया था लोगों को लॉकडाउन के समय में माइग्रेंट्स को। उसके बाद प्रतिष्ठित पैसिफिक एशिया ट्रैवल एसोसिएशन यानी PATA grand title winner 2020, ये केरल राज्य के पर्यटन विभाग द्वारा चलाए जाने वाले ह्यूमन बाय नेचर अभियान ने जीता है, ठीक है। PATA अवार्ड जो है मकाऊ गवर्नमेंट देती है, मकाऊ गवर्नमेंट का जो टूरिस्ट ऑफिस है वो देता है ये, ठीक है। बीजिंग में वर्चुअल पाटा ट्रैवल मार्ट हुआ था, उसमें अनाउंस किया गया वर्चुअल ये कॉन्फ्रेंस में, और ये पूरे वर्ल्ड का दे दिया है। टॉप थ्री किसने जीता है, तो इसमें आपका फर्स्ट पर है PATA grand title winner marketing की कैटेगरी में, ये है, अ, ह्यूमन बाय नेचर कैंपेन जो चलाया था केरल के पर्यटन विभाग ने। उसके बाद सस्टेनेबिलिटी में जो है अनुराग, अ, कम्युनिटी लॉज जो है याना, अ, वेंचर्स थाईलैंड ने जीता है। फिर उसके बाद ह्यूमन कैपिटल डेवलपमेंट में अनलीशिंग ग्रेटनेस अभियान जो एमजीएम चाइना मकाऊ ने चलाया था उसने जीता है। हम खाली अपने देश से संबंधित, अ, चीज़ ध्यान रखेंगे, इस कैंपेन का नाम जरूर ध्यान रखिएगा, ह्यूमन बाय नेचर, केरल के टूरिज्म विभाग के द्वारा चलाया गया, जिसने ये मार्केटिंग कैटेगरी में PATA grand title award जीता। शांति स्वरूप भटनागर पुरस्कार जो है ये देता है, अ, ये CSIR देता है बेसिकली, ये याद रख सकते हैं। सारे साइंटिस्ट के नाम तो नहीं पूछे जाएंगे, लेकिन आप जो है देख सकते हैं इनको, इनके नाम दिए हुए हैं, एक बार आप देख सकते हैं, ठीक है। उसके बाद राइट्स लाइवलीहुड अवार्ड काफ़ी इंपॉर्टेंट है। Rights livelihood award right livelihood award foundation के द्वारा दिया जाता है, जो कि एक एनजीओ है। तो इसमें चार, अ, जो है चुने गए हैं, चार लोग अलग-अलग देशों से, उनके नाम एक बार जरूर देखिएगा, राइट्स वाला आ सकता है। बेलारूस के एल एस बलियावात्स्की को मिला है, ईरान के नसरीन सौतडे को, यूएस से ब्रायन स्टीवनसन को और निकारागुआ से लॉटी कनिंघम व्रेन को ये राइट्स लाइवलीहुड पुरस्कार मिला है। आगे बढ़ते हैं हम लोग। उसके बाद ये नोबेल पुरस्कार आ चुके हैं, आपको पता है 2020 वाले। फिजियोलॉजी मेडिसिन में मिला है तीन लोगों को, अ, इनका नाम है Harvey J Alter, Charles M Rice और माइकल ह्यूटन, ठीक है। उसके में ये क्यों मिला है, ये, अ, लीवर सिरोसिस और यकृत कैंसर का जो कारण बनता है हेपेटाइटिस सी, हेपेटाइटिस सी वायरस की खोज के लिए उनको मिला है, ठीक है। हेपेटाइटिस सी वायरस की खोज नहीं, मतलब उससे संबंधित डिस्कवरी के लिए। उसके बाद life time achievement award Ratan Tata को मिला है। Indo American chamber of commerce ने अवार्ड रतन टाटा को दिया है। लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड क्यों दिया है? यूएस और भारत की जो बिजनेस रिलेशंस है उसमें महत्वपूर्ण भूमिका निभाने के लिए। तो फिजिक्स का नोबेल पुरस्कार मिला है रॉजर पेनरोज, अ, रेनहार्ड गेंजल और एंड्रिया गेस को। ये क्यों मिला है इनको? उनकी ब्लैक होल की उत्पत्ति सापेक्षता के सामान्य सिद्धांत का एक मजबूत पूर्वानुमान खोज के लिए। और बाकी ये मिला है गैलेक्सी के केंद्र में सुपर मैसिव कॉम्पैक्ट ऑब्जेक्ट की खोज के लिए और एंड्रिया गेस को ये संयुक्त रूप से दिया गया है। तो एक बार इसको रीड करिएगा आप, क्यों दिया गया है ये तो जनरली नहीं आता है, नाम पूछे जा सकते हैं, मैचिंग में ये सब चीज़ें बहुत पूछी जा सकती हैं, ठीक है। तो साइंटिस्ट के नाम एक बार देखिएगा कैटेगरी के साथ। ऐसे केमिस्ट्री में मिला है दो लोगों को, इमैनुअल शॉर्पियर और जेनिफर ए डॉडना को, ठीक है। Discovering the method of genome editing, तो जीनोम एडिटिंग के लिए इनको मिला है दो लोगों को, इनके नाम केमिस्ट्री में। उसके बाद साहित्य के लिए नोबेल पुरस्कार ये पूछ लेते हैं, साहित्य वाला तो काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है, लिविस ग्लूक को मिला है, ठीक है, लिविस ग्लूक ये अमेरिका से आते हैं, लिविस ग्लूक, इनको ये पुरस्कार मिला है। उसके बाद सरला पुरस्कार ये दिया जाता है Indian Metals Public Charitable Trust के द्वारा, जिसको इम्पैक्ट बोलते हैं शॉर्ट में। तो ये ओडिया कवि जो है नित्यानंद पाठक इन्हें मिला है। उनका एक कविता है, उनकी कविता सित बिलाकू सित बिलाकू नथिबा, उसके लिए पीस पुरस्कार पूछा जा सकता है। इस बार एक ऑर्गेनाइजेशन को पीस पुरस्कार मिला है वर्ल्ड फूड प्रोग्राम को, ठीक है। Nobel prize 2020 world food programme को मिला है। क्यों मिला है? तो वर्ल्ड वर्ल्ड फूड प्रोग्राम के बारे में हम सुनते रहते हैं, वैसे भी करंट अफेयर में भूखे लोगों की मदद करने के लिए वर्ल्ड फूड प्रोग्राम सबसे बड़ा मानवतावादी संगठन है पूरे विश्व का, जो भूखे लोगों को भोजन उपलब्ध कराता रहा है। अट्ठासी देशों में काम कर रहा है ये। उसके बाद आर्थिक विज्ञान में 2020 में नोबेल पुरस्कार मिला है, यानी इकोनॉमिक्स में, अमेरिका के अर्थशास्त्री पॉल आर मिलग्रोम और रॉबर्ट बी विल्सन को, ठीक है। उसके बाद अर्थ शॉट पुरस्कार, अर्थ शॉट पुरस्कार की शुरुआत हुई बेसिकली ये ब्रिटेन के प्रिंस विलियम और डेविड एटनबरो ने शुरू किया। उनका कहना है कि पांच कैटेगरीज में पुरस्कार देना शुरू करेंगे इस साल से, मतलब 2021 से। किस किस कैटेगरी में देंगे? फाइव अर्थ शॉट पुरस्कार जो है protecting and restoring nature and clean air, reviving oceans और fixing the climate and reducing waste, यानी कि प्रकृति की रक्षा और पुनर्स्थापना के क्षेत्र में काम करने वालों को मिलेगा, स्वच्छ हवा के लिए प्रयास करने वालों को, महासागरों को पुनर्जीवित करने वाली योजनाओं या व्यक्तियों को या संगठनों को, कचरे में कमी लाने वाले या जलवायु परिवर्तन करने वाली कैटेगरी में पुरस्कार दिए जाएंगे। उसके बाद central bank of the year का अवार्ड ये बैंक ऑफ घाना को मिला है और central bank of the year 2020 में गवर्नर ऑफ द ईयर किसे मिला है? मार्क कॉर्नी को, जो कि बैंक ऑफ इंग्लैंड के गवर्नर हैं। इन दोनों अवार्ड को आप ध्यान रखिएगा साथ साथ, ठीक। बैंक ऑफ घाना जो है central bank of the year, central bank का बैंकर ऑफ द ईयर कौन है? Mark Carney.
Wild life photographer of the year पुरस्कार ये तेईस वर्षीय युवती ऐश्वर्या श्रीधर ने जीता है। ठीक है, ये एक प्रतियोगिता हुई थी बेसिकली, इसमें छप पचास हज़ार एंट्रीज भेजी गई थी और फाइनली फिर जो है कुछ सिलेक्ट हुई थी अस्सी देशों में से और फाइनली ये एक चुनी गई है wild life photographer of the year का पुरस्कार ये ऐश्वर्या श्रीधर को मिला है। उसके बाद ये पहली बार आईएसए सौर पुरस्कार प्रदान किए गए हैं। ठीक है, तो ये पहली बार प्रदान किए गए हैं सोलर सोलर सिस्टम या सोलर सिस्टम नहीं, सॉरी, सोलर एनर्जी से रिलेटेड सारे इवेंट्स हमको याद रखने चाहिए। यूपीपीसीएस में सोलर एनर्जी पर काफ़ी फोकस किया जाता है, खासकर करंट में। तो ऐसे फ्रेमवर्क के अंतर्गत काम करने वाले संस्थानों को, संगठनों को पुरस्कार मिले। विश्वेश्वरैया पुरस्कार ये एशिया प्रशांत क्षेत्र के लिए, ये एशिया प्रशांत क्षेत्र के लिए, सॉरी यहाँ पर मिस्टेक, एशिया प्रशांत क्षेत्र के लिए, एशिया पैसिफिक रीजन के लिए जापान को मिला है और यूरोप और अन्य क्षेत्रों के लिए नीदरलैंड को विश्वेश्वरैया पुरस्कार मिला है। कल्पना चावला पुरस्कार आईआईटी दिल्ली के डॉक्टर भीम सिंह और Dubai electricity and water authority के डॉक्टर आयशा अलनाओमी को मिला है और दिवाकर पुरस्कार मिला है अर्पण संस्थान जो है हरियाणा में और आरुषि सोसाइटी जो काम कर रही है उसको। ठीक है, सारे पुरस्कार महत्वपूर्ण हैं, इसके पूछे जरूर जाएंगे कोई ना कोई एक। उसके बाद outstanding young person of the world 2020 ये ब्रिटेन की भारतीय मूल की प्लास्टिक सर्जन डॉक्टर जैजनी वर्गीस को मिला है। ठीक, तो ब्रेस्ट कैंसर के खिलाफ इनकी लड़ाई के लिए मिला है डॉक्टर जैजनी वर्गीस। ठीक, तो इनका नाम ध्यान रखिएगा। उसके बाद ब्रूनेल मेडल 2020 भारत में जो भारत की सहायता से जो वहाँ पर मांगदेछू विद्युत परियोजना चल रही है, मांगदेछू नदी पर हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट चल रहा है भूटान में। मोदी जी जब गए थे पिछले साल, पिछले साल 2019 में अगस्त में गए थे तो उद्घाटन किया था मांगदेछू परियोजना का, मांगदेछू नदी पर जो ट्रोंगसा जोंगखाक जिले में चल रही है। ठीक है, तो इसको ये मिला है। ब्रिटेन के शीर्ष इंजीनियरिंग इंस्टीट्यूट जो है सिविल इंजीनियर्स ने मतलब ये इंस्टीट्यूट ऑफ सिविल इंजीनियर्स के द्वारा दिया गया पुरस्कार ब्रूनेल मेडल, किसको? मांगदेछू प्रोजेक्ट को। मांगदेछू प्रोजेक्ट जो है 2019 में उद्घाटन हुआ था अगस्त में, मोदी जी ने किया था वहां पर जा करके। ये बहुत पूछे जाने की उम्मीद है, इसमें पूछ सकते हैं कि बताइए क्या पुरस्कार मिला है, तो ब्रूनेल मेडल 2020। उसके बाद आ जाते हैं डॉक्टर तुलसीदास चुग अवार्ड 2020, ये किसे मिला है? ये सेंट्रल ड्रग रिसर्च इंस्टीट्यूट है सीएसआईआर का लखनऊ में, उसके डॉक्टर सतीश मिश्रा को मिला है। National academy of medical sciences India इसको ये पुरस्कार देता है, डॉक्टर तुलसीदास चुग पुरस्कार। ग्लोबल आर्ट पुरस्कार प्रतियोगिता में पुरस्कार मिला है, छह वर्षीय बांग्लादेशी लड़का है एक, उनका नाम है अंजार मुस्तीन अली। ये दिया है भारतीय सांस्कृतिक संबंध परिषद आईसीसीआर ने, Indian council for cultural relations ने। ठीक, तो आईसीसीआर ने United Against Corona express through art ये आपकी प्रतियोगिता चलाई थी। इसमें कई सारे एंट्रीज आई थी 8000, उसमें 210 में से फाइनली ये एंट्री जीती थी जो ये छः वर्षीय बांग्लादेश लड़के ने बनाई थी, अंजीर मुस्तीन अली ने। बुक्स एंड ऑथर देख लेते हैं। बुक्स एंड ऑथर सबसे पहला है a bouquet of flowers. Bouquet of flowers लिखा है कृष्ण सक्सेना ने। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह जी ने उनकी किताब का अनावरण किया था। अ बुके ऑफ फ्लावर्स, इसको बुकेट नहीं पढ़ते हैं, इसको बुके बोलते हैं, ठीक है, बुके। उसके बाद discovering of the heritage of Assam, ये लिखा है पद्म पाणी बोरा ने। इसकी जो प्रस्तावना है वो अमिताभ बच्चन जी ने लिखी है, ठीक है, इसका जो प्रिसेप्ट है तो ये याद रखिएगा, ठीक है। Discovering the heritage of Assam, Padma Pani Bora. Very extremely most naughty Asura tales for kids, ये किसने लिखी है? ये आनंद नीलकंठन ने लिखी है, जिन्होंने बाहुबली श्रृंखला का लेखन किया था। उसके बाद the battle of belonging, battle of belonging जो है किसने लिखा है? ये लिखा है शशि थरूर ने। बैटल ऑफ बिलोंगिंग इनका मानना है, यानी शशि थरूर का, कि जो उनकी किताब आई थी why I am a Hindu, इसका एक्सटेंडेड वर्जन आप मान सकते हैं, ठीक है। ये द बैटल ऑफ बिलोंगिंग बहुत इंपॉर्टेंट है, पूछी जा सकती है। Why I am a Hindu भी बहुत इंपॉर्टेंट है। 2020 का जो, मतलब 2019 का जो अवार्ड है साहित्य अकादमी पुरस्कार जो दिया जाता है आपका 24 भाषाओं में, उसमें english वाली कैटेगरी में इसी पुस्तक को दिया गया था। Sorry sorry an era of darkness को दिया गया था, माफ़ कीजिएगा मैं इधर ट्रैक में हो गया। एन एरा ऑफ डार्कनेस करके जो पुस्तक आई थी है शशि थरूर की ही, उसको मिला था। तो उनकी कृति इंपॉर्टेंट होती है। वाई I am Hindu उनकी है, बुकलेस इन बगदाद उनकी है, पूछी गई थी एक बार। The battle of belonging latest है, ये पूछी जा सकती है ये वाली। Portraits of power, half a century of being at ring side, ये लिखी है एन के सिंह ने। फिफ्टीन फाइनेंस कमीशन के जो, जो हेड हैं एन के सिंह जी की आत्मकथा है, ये बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है, पूछी जा सकती है, ठीक है। आत्मकथा मतलब जो लेखक अपनी कहानी लिखता है, तो इसके लेखक अगर पूछ ले तो एन के सिंह है, ठीक। और night of the restless spirits stories from 1984, ये सरबजीत सिंह ने लिखा है, सरबप्रीत सिंह ने लिखा है बेसिकली, और सिख दंगों पर आधारित किताब है। Night of the restless spirit stories from 1984। अब यहाँ पर हम देखेंगे डेज। डेज में आता तो एक ही क्वेश्चन है, लेकिन लर्न आपको काफ़ी सारे करने पड़ते हैं। 27 सितंबर को मनाया जाता है वर्ल्ड टूरिज्म डे, ठीक है, विश्व पर्यटन दिवस। इस बार इसकी थीम थी टूरिज्म एंड रूरल डेवलपमेंट। उसके बाद सूचना की सार्वभौमिक पहुंच के लिए अंतर्राष्ट्रीय दिवस 28 सितंबर को होता है, ठीक है। उसके बाद वर्ल्ड रेबीज डे जो होता है वो 28 सितंबर को ही होता है, और थीम थी इस बार rabies collaborate vaccinate, end rabies collaborate vaccinate. World heart day, उनतीस सितंबर को होता है। इस बार इसकी थीम थी use heart to beat cardiovascular disease. अंतर्राष्ट्रीय खाद्य हानि और अपशिष्ट न्यूनीकरण जागरूकता दिवस उनतीस सितंबर को होता है। Stop food loss and waste for the people for the planet. अंतर्राष्ट्रीय अनुवाद दिवस यानी कि ट्रांसलेशन डे ये होता है तीस सितंबर को। Finding the world for a world in crisis ये इसकी थीम थी। और उसके बाद वृद्ध व्यक्तियों का अंतर्राष्ट्रीय दिवस एक October को होता है, इसकी थीम ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। अंतर्राष्ट्रीय अहिंसा दिवस ये इंपॉर्टेंट है, दो October को महात्मा गांधी के जन्म दिवस पर होता है। इस बार इसकी थीम थी disseminate the message of non violence. World teachers day यानी कि विश्व शिक्षक दिवस, हमारे यहाँ पर राष्ट्रीय शिक्षक दिवस होता है पाँच सितंबर को, विश्व शिक्षक दिवस होता है पाँच October को, याद रखना आसान है। इसकी थीम थी teachers leading in crisis reimaging the future. World habitat day ये होता है पाँच October को, हर साल मनाया जाता है यूएन के द्वारा। इस बार इसकी थीम थी housing for all a better urban future. वन्य जीव सप्ताह जो है दो से आठ October को मनाया जाता है, ठीक है। इस बार इसकी थीम थी रोर यानी roar and revive exploring human animal relationship. और उत्तर प्रदेश में इस सप्ताह पर कुछ चीज़ें की गई थी, वो हम mcq सेक्शन में डिस्कस करेंगे। विश्व कपास दिवस सात October को मनाया जाता है, ठीक है। इस पर भी जो कुछ चीज़ें लॉन्च हुई हैं भारत की तरफ से इंपॉर्टेंट, उसको भी डिस्कस करेंगे mcq सेक्शन में। और भारतीय वायुसेना दिवस आठ October को होता है। विश्व डाक दिवस होता है आठ नौ October को, सॉरी। और विश्व मानसिक स्वास्थ्य दिवस होता है दस October को। मेंटल हेल्थ फॉर ऑल इसकी थीम थी। राष्ट्रीय डाक दिवस होता है दस October को। और राष्ट्रीय डाक सप्ताह होता है नौ से पंद्रह October को। विश्व प्रवासी पक्षी दिवस होता है नौ मई या दस October को मनाते हैं हम लोग, इस बार दस October को मनाया गया था। अंतर्राष्ट्रीय बालिका दिवस ग्यारह October को, इस बार इसकी थीम थी my voice our equal future. विश्व गठिया दिवस होता है आर्थराइटिस डे बारह October को। और अंतर्राष्ट्रीय आपदा न्यूनीकरण दिवस तेरह October को होता है, डिजास्टर रिस्क गवर्नेंस, ठीक है। आप जब भी ऐसे लिखें अगर जो है आप मतलब ये डिजास्टर पर, तो ये उस उस ईयर का अगर आप डालेंगे ये कि थीम ये थी तो थोड़ा अच्छा इंप्रेशन जाता है, इसको माइंड करिएगा आप जो लोग आर ओ मेंस और बी ओ मेंस लिखेंगे ऐसे। विश्व मानक दिवस अथवा अंतर्राष्ट्रीय मानक दिवस चौदह October को होता है, इसकी थीम थी protecting the planet with standards. उसके बाद अंतर्राष्ट्रीय ग्रामीण महिला दिवस या फिर राष्ट्रीय महिला किसान दिवस ये होता है पंद्रह October को। Building rural women's resilience in the wake of COVID nineteen इसकी थीम थी। विश्व छात्र दिवस ये होता है पंद्रह October को। उसके बाद विश्व खाद्य दिवस होता है सोलह October को। ग्रो नरिश सस्टेन टुगेदर इसकी थीम थी। राष्ट्रीय सुरक्षा गार्ड दिवस, ठीक है, नेशनल सिक्योरिटी गार्ड्स डे सोलह October को ही होता है। गरीबी उन्मूलन दिवस होता है सत्रह October को। और वर्ल्ड स्टैटिस्टिक्स डे होता है बीस October को। वर्ल्ड ऑस्टियोपोरोसिस डे होता है बीस October को। इंटरनेशनल शेफ डे होता है बीस October को, ठीक है। Healthy food for the future इसकी थीम थी। उसके बाद इंटरनेशनल शटरिंग अवेयरनेस डे, हकलाने के बारे में जागरूकता बढ़ाने के लिए अंतर्राष्ट्रीय दिवस 22 October को। पुलिस स्मृति दिवस होता है 21 October को। विश्व हिम तेंदुआ दिवस होता है 23 October को, सबसे पहला 2014 में मनाया गया था। यूएन डे होता है 24 October को, ठीक है। उसके बाद विश्व विकास सूचना दिवस संयुक्त राष्ट्र द्वारा हर साल 24 October को मनाया जाता है। उसके बाद विश्व पोलियो दिवस 24 October को ही। इंडो टिबेटन सीमा पुलिस का भी स्थापना दिवस 24 October को ही होता है। तो ये चार दिवस एक ही साथ होते हैं, इसको जो है याद रखिएगा आप। और ऑडियो विजुअल हेरिटेज के लिए विश्व दिवस सत्ताईस October को होता है। एनी आ, ये इंटरनेशनल एनिमेशन डे होता है 28 October को। अब आ जाते हैं डिफेंस पर। इंडिया और जापान ने अपना ये चौथा संस्करण उत्तरी अरब सागर में शुरू कर दिया एक्सरसाइज का, जाइमेक्स है ये, ठीक है, जाइमेक्स। उसके बाद आ जाते हैं हम आईटीबीपी प्रमुख एस एस देसवाल को मिला एनएसजी डीजी का अतिरिक्त प्रभार, यानी इंडो टिबेटन बॉर्डर फोर्स में जो डायरेक्टर एस एस देसवाल है उनको एनएसजी का भी डायरेक्टर जनरल का पद मिल गया है, बस ये याद रखिए। उसके बाद super supersonic cruise missile BrahMos का सफल परीक्षण किया गया एक बार फिर से बालासोर ओडिशा में। ब्रह्मोस के बारे में आप जानते हैं, जो है हमने रशिया से इसको प्रोक्योर किया है। रक्षा मंत्री ने defence India startup challenge four launch किया, ये सब नहीं आता है ज़्यादा। भारतीय नौसेना और बांग्लादेश की नौसेना के बीच बोंगो सागर का दूसरा संस्करण ये अभ्यास हुआ था, ठीक है, बोंगो सागर। बस इसमें यही क्वेश्चन बन सकता है कि बताइए बोंगो सागर हम किसके साथ करते हैं। जैसे आर आर ओ प्रीलिम्स में आया था, हमको पता होना चाहिए हम करते हैं बांग्लादेश के साथ। बांग्लादेश के साथ एक और अभ्यास हम लोग करते हैं संप्रीति के नाम से। भारतीय तटरक्षक पोत कनकलता बरुआ की तैनाती की गई कोलकाता में, ठीक है। ये फास्ट पेट्रोल वीजल है, जी जी आर एस ई ने इसको डेवलप किया है। फिफ्थ और लास्ट है ये, हम वैसे डेवलप मतलब ये डिस्कस कर चुके हैं। डीआरडीओ द्वारा परमाणु सक्षम बैलिस्टिक मिसाइल शौर्य का सफल परीक्षण किया गया था ओडिशा के बालासोर तट पर। Supersonic missile assisted release release of torpedo का सफल परीक्षण किया गया यहाँ पर व्हीलर आइलैंड ओडिशा से। इंडियन कोस्ट गार्ड के सातवें अपतटीय गश्ती पोत विग्रह का जलावतरण हुआ है, पानी में इसको छोड़ दिया गया तमिलनाडु के चेन्नई के कट्टुपल्ली बंदरगाह पर, ठीक है। यूपीपीएससी 2020 में जैसे सवाल आया था कि बताइए सार्थक क्या है, तो हमको पता होना चाहिए जो नाम रख दिए जाते हैं क्या है। जैसे पूछ लें विग्रह क्या है, तो विग्रह अपतटीय गश्ती पोत है, यानी ऑफ शोर पेट्रोल वीजल है। डीआरडीओ ने एंटी रेडिएशन मिसाइल रुद्रम का सफल परीक्षण किया व्हीलर आइलैंड ओडिशा पर। उसके बाद तटीय सुरक्षा अभ्यास सागर कवच का समापन हुआ था केरल, कर्नाटक और लक्षद्वीप के कोस्टल एरियाज में हुआ था, ठीक है।
भारतीय सेना और महाराष्ट्र पुलिस ने एक अभ्यास किया था सुरक्षा कवच, ये आपका हुआ था लुल्ला नगर पुणे महाराष्ट्र में। उसके बाद भारत ने परमाणु सक्षम पृथ्वी सेकेंड मिसाइल का सफलतापूर्वक रात्रि परीक्षण किया, नाइट टेस्टिंग इसकी की थी कहाँ पर? बालासोर रेंज, मतलब चांदीपुर में जो इंटीग्रेटेड टेस्ट रेंज है ओडिशा में। ब्रह्मोस का सफल परीक्षण हुआ था, ये हम देख चुके हैं। उसके बाद भारत और श्रीलंका का जो समुद्री अभ्यास होता है हर दो साल में, जैसे 2018 में हुआ था October में, अब यह 2020 में हो रहा है, ट्रिक्नोमाली में हो रहा है, स्लाइनेक्स इसको बोलते हैं, ये नौसेना का अभ्यास है, ठीक है। स्लाइनेक्स के अलावा हम लोग कौन सा अभ्यास करते हैं आर्मी का श्रीलंका के साथ, तो आप हमको कमेंट करके बताइए क्या नाम है इसका। भारत, यूएस, जापान, ऑस्ट्रेलिया, ये चार देश जो हैं बंगाल की खाड़ी में, इन्होंने मालाबार 2020 एक्सरसाइज शुरू की थी। बस इतना ही आपको याद रखना है कि कौन इसमें जो है पार्टिसिपेट करता है चार देश और कहाँ पे हुआ, बे ऑफ बंगाल और अरब सागर में। भारत, यूएस, जापान, ऑस्ट्रेलिया, मालाबार। उसके बाद भारत ने सैंट मिसाइल का सफल परीक्षण किया था आईटीआर ओडिशा से, ठीक है। Anti tank guided missile Nag जो थर्ड जनरेशन है, इसका फाइनल ट्रायल सफलतापूर्वक टेस्ट किया गया पोखरण रेंज राजस्थान में। उसके बाद आईएनएस कावरत्ती को भारतीय नौसेना में कमीशन किया गया विशाखापट्टनम में, ठीक है। तो हमारे थल सेना अध्यक्ष हैं, उन्होंने इसको शामिल किया। ये है क्या चीज़ आईएनएस कावरत्ती? ये जो है anti submarine warfare stealth corvette है, ठीक है। उसके बाद भारतीय सेना ने स्वदेशी मोबाइल एप्लीकेशन एसएआई लॉन्च किया है। इसका फुल फॉर्म हो जाएगा secure application for the internet. Obituaries देख लेते हैं। ऑबिचुरीज वैसे तो बहुत सारी होती है, मैंने यहाँ पर मोस्ट इंपॉर्टेंट ली है जो शायद पूछी जा सकती है, ठीक है। जैसे शेखर बसु, ये परमाणु वैज्ञानिक और परमाणु ऊर्जा आयोग के पूर्व अध्यक्ष थे, इनका जन्म बिहार में हुआ था, तो bpsc वाले इसको एक बार देखिएगा, अब ये नहीं रहे। उसके बाद अभिलाष, ये सुप्रसिद्ध सॉन्ग राइटर थे, ये अब नहीं रहे। उसके बाद विजय लक्ष्मी रमनन, ये भारतीय वायुसेना की पहली महिला अधिकारी थी, ये मतलब पहली विंग कमांडर थी, पहली महिला विंग कमांडर भारतीय वायुसेना की, ठीक है, डॉक्टर विजय लक्ष्मी रमनन। उसके बाद आ जाते हैं हम स्कीम्स पर। स्कीम्स भी ज़्यादा नहीं आई है कोई। पीएम स्वनिधि और एसबीआई पोर्टल के बीच एपीआई, एपीआई एकीकरण होगा। एपीआई का मतलब होता है एप्लीकेशन प्रोग्रामिंग इंटरफेस, यानी कि डेटा साझाकरण होता है सेफली, ठीक है, मतलब एक जगह से दूसरी जगह डेटा सेफली भेजा जाता है। तो पीएम स्वनिधि पोर्टल जिससे स्वनिधि के तहत ऋण दिया जा रहा है, और एसबीआई का जो ये है पोर्टल वो एकीकृत हो जाएगा, जिससे ऋण देने में आसानी हो और डेटा साझाकरण आसान हो, डिटेल्स जो है शेयर की जा सके आसानी से और ऋण भी आसानी से दिया जा सके।
उसके बाद आयुष्मान सहकार योजना की शुरुआत हुई है, केंद्रीय कृषि मंत्रालय ने इसको शुरू किया है। तो इसके तहत क्या है कि राष्ट्रीय सहकारी निगम द्वारा तैयार किया गया है। इसमें कोऑपरेटिव्स को जो है बूस्ट करेंगे, जिससे हेल्थ सर्विसेज को अच्छी तरीके से सही किया जा सके। दस हज़ार करोड़ रुपए का बजट है। ये सब चीज़ें हम मोर बेसिक डिटेल्स और न्यूएंसेस जो है mcq section में डिस्कस करते हैं। अब चूंकि लॉकडाउन खुल चुका है, स्पोर्ट्स इवेंट आएंगे काफ़ी सारे, जो मोस्ट इंपॉर्टेंट कीवर्ड है वही पकड़ेंगे हम। रशियन ग्रैंड प्री किसने जीती है, इससे अधिक क्वेश्चन नहीं आएगा, आपको नाम ध्यान रखना किसने जीती है, वॉल्टरी बोटास ने, बस। उसके बाद एलिसा हीली ने टी ट्वेंटीज़ में एम एस धोनी का रिकॉर्ड तोड़ दिया है। एलिसा हीली जो है विकेट कीपर है, कहाँ से, ऑस्ट्रेलिया की महिला क्रिकेट टीम से। टी ट्वेंटी मैचेस में एम एस धोनी का जो रिकॉर्ड है वो इक्यानवे विकेट का है, इन्होंने तोड़ दिया है, ठीक है। अभी बानवे पर पहुंच गई है। अब विकेट कीपर विकेट नहीं लेता, लेकिन विकेट लेने में सहायता करता है। बॉलर का कैच अगर विकेट कीपर पकड़ेगा तो एक तरीके से विकेट मतलब विकेट कीपर के भी खाते में गया है। तो उस हिसाब से कैलकुलेट किया गया है कि स्टंपिंग, अगर जो लोग क्रिकेट देखते हो मेरी टर्मिनोलॉजी समझ जाएंगे, स्टंप करने के मामले में और कीपर कैच लेने के मामले में इक्यानवे विकेट नाम थे धोनी के नाम, अब बानवे आ गए हैं एलिसा हीली के नाम। और ध्यान रखिएगा ये आंकड़ा खाली टी ट्वेंटी इंटरनेशनल मैचेस का बताया जा रहा है। उसके बाद अंतर्राष्ट्रीय ऑनलाइन शूटिंग चैंपियनशिप में भारत के विष्णु शिवराज पांडियन ने ये जीता है, ये दस मीटर एयर राइफल प्रतियोगिता, ठीक है, Vishnu Shivraj Pandian. French Open title बहुत जरूरी है, इसमें हमने आपको बताया कि आपका ओपन टाइटल जो चार होते हैं, चार ग्रैंड स्लैम एक साल में, उसमें मेन सिंगल विमेन सिंगल। आजकल एक चीज़ आ, आ रही है कि हारने वाले का नाम भी पूछा जा रहा है, तो जैसे राफेल नडाल ने ये खिताब जीता लेकिन फाइनल में किसको हराया, नोवाक जोकोविच को। जैसे ईगा स्वेटिक ने ये पुरस्कार मतलब ये जीत लिया ग्रैंड स्लैम, लेकिन हराया किसको, सोफिया केनिन को। तो ये दोनों याद रखिएगा। मेन सिंगल विमेन सिंगल बहुत ज़रूरी है याद रखना, डबल्स वाला आज तक पूछा नहीं गया है ना पूछा जाएगा, ठीक है, ये दोनों बस ध्यान रखिएगा। मेन सिंगल विनर कौन, राफेल नडाल स्पेन से। वुमेन सिंगल विनर कौन, Iga Swiatek. Eiffel Grand Prix 2020 racer Lewis Hamilton ने जीत लिया इसको, ठीक है, ये जर्मनी में हुई थी। उसके बाद भारतीय ब्रांड ट्रांसफॉर्म ने अपना ब्रांड एम्बेसडर किसे बनाया है, चेतन आनंद को, ठीक है, चेतन आनंद। उसके बाद national basketball association championship NBA championship किसने जीती है, लॉस एंजल्स लेकर्स ने, ये सातवीं बार इन्होंने जीती थी, ठीक है, Los Angeles Lakers. Miami Heat को हराया था फाइनल में। आ, ये एनबीए चैंपियनशिप मतलब ये बास्केटबॉल की सबसे बड़ी चैंपियनशिप है एक तरीके से। और हाफ मैराथन चैंपियनशिप नीडिया 2020 की ब्रांड एम्बेसडर किसे बनाया गया है ये पूछ लें अगर, तो ये बनाया गया है कॉन्स्टेंटिना डिटा को, कॉन्स्टांटिना डिटा।
ये रोमानिया में 2008 में इन्होंने मेडल जीता था ओलंपिक में। उसके बाद डेनमार्क ओपन 2020 खिताब किसने जीता है? जापान की चैंपियन नाओमी ओकुहारा ने। विमेन सिंगल में जो है कैरोलिना मैरिन को हरा करके जीता है डेनमार्क ओपन का विमेन सिंगल्स का टाइटल, ठीक है। इसमें विनर लिस्ट दी हुई है, जैसे मेन सिंगल का भी याद रख सकते हैं। एंडर्स एंटनसन, ये डेनमार्क के इन्होंने जीता है ये खिताब। मेन सिंगल का डेनमार्क ओपन टाइटल और वुमेन सिंगल का जीता है नाओमी ओकुहारा ने। ये आप स्किप कर सकते हैं, नहीं पूछा जाएगा। Sheikh Russel international air rifle championship, ये भारतीय खिलाड़ी जो ये हैं इला, इलावेनिल वलारिवन, इन्होंने जीता है। महिलाओं में, महिलाओं की कंपटीशन में इन्होंने स्वर्ण पदक जीता है, ठीक है, ये याद रखिएगा इनका नाम। उसके बाद इंटरनेशनल एयर राइफल चैंपियनशिप में पुरुषों की कंपटीशन में ये भारत के शाहू तुषार ने ये सिल्वर जीता है, ठीक है। उसके बाद पुर्तगाली ग्रैंड प्री किसने जीती है? पुर्तगाली ग्रैंड प्री जीती है लुइस हैमिल्टन ने। बस इतना याद रखना है आपको, ये डिटेल सारी आप हटा सकते हैं बाकी। अब समिट्स देख लेते हैं। आप समिट्स में सबसे पहला है बारहवां ब्रिक्स शिखर सम्मेलन। ब्रिक्स शिखर सम्मेलन हमने आपको वैसे पहले ही बता रखा है अगस्त में, सितंबर में कि ये वर्चुअल माध्यम से होने वाली थी। पहली बार ऐसा हो रहा है कि वर्चुअल माध्यम से कोई ब्रिक्स समिट हो रही है। रूस की अध्यक्षता में इसको आयोजित किया गया है। आपसे ये पूछ सकते हैं कि अगर कोविड नाइन्टीन ना होता तो इसका वेन्यू क्या होता, बताइए यहाँ पर क्या लिखेंगे। अगर कोविड नाइन्टीन ना होता तो आयोजित कहाँ पर होने वाली थी, आप लोग कमेंट करके बताइए, ठीक है। ये आ सकता है पेपर में। इसकी थीम एक बार जरूर देख लीजिएगा, BRICS partnership for global stability, shared security and innovation growth, ये इस बार इसकी थीम थी। क्वाड देशों के विदेश मंत्रियों की बैठक जापान के टोक्यो में आयोजित की गई थी। क्वाड देश कौन कौन से हैं? यूएस है, जापान है, भारत है, ऑस्ट्रेलिया है, ये क्वाड कंट्रीज हैं, पूछा जा सकता है कभी। वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम ने दावोस में, दावोस जो है स्विट्जरलैंड में, वहां पर वार्षिक बैठक 2021 को स्थानांतरित किया था। स्विट्जरलैंड के लर्सन बर्गन स्टॉक में आयोजित होगी ये, ठीक है। 18 से 21 मई 2021 में होगी, ये वर्चुअल माध्यम से नहीं होगी। उन्होंने कहा है कि हम करेंगे तो वैसे करेंगे जैसे होती है, 18 से 21 मई 2021 को होगी, वैसे तो होनी थी जनवरी के एंड में, ठीक है, दावोस में होनी थी, लेकिन अब ये होगी स्विट्जरलैंड के लर्सन बर्गन स्टॉक में। इतने पहले से बता दिया है तो आपको याद रखना होगा इसको। और इसकी थीम जो रहेगी वो रहेगी द ग्रेट रीसेट, और इसको हिंदी में भी यही लिखेंगे द ग्रेट रीसेट. शंघाई सहयोग संगठन एससीओ कंट्रीज के कानून मंत्रियों यानी विधि मंत्रियों की, विधि और न्याय मंत्रियों की सातवीं बैठक हुई थी और सातवीं बैठक की मेजबानी वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से आ, मतलब ये भारतीय विधि और न्याय संचार इलेक्ट्रॉनिक्स मंत्री जो है रविशंकर प्रसाद ने की थी। ये महत्वपूर्ण बात है इसमें।
तो यहाँ पर जो लॉ मिनिस्टर्स हैं चीन की तरफ से, Kazakhstan, Kyrgyzstan, Pakistan, Russia, Tajikistan, Uzbekistan जो एससीओ के मेंबर्स हैं, उन कंट्रीज़ ने इसमें पार्टिसिपेट किया, उन कंट्रीज़ के लॉ मिनिस्टर्स ने पार्टिसिपेट किया बेसिकली। उसके बाद G twenty youth twenty Y twenty global summit की मेजबानी जो है ये अल खुबार सऊदी अरब द्वारा की गई। पहली बार वर्चुअल माध्यम से हुई थी और इसका जो थीम है काफ़ी इंपॉर्टेंट है, government youth dialogue for post COVID nineteen opportunities. Al Khobar Saudi Arabia ने मेजबानी की थी वर्चुअल माध्यम से, ये ध्यान रखिएगा। वाई टी समिट इसको बोलेंगे, वाई ट्वेंटी समिट। इंडिया ने एससीओ देशों के महाअभिवक्ताओं की अट्ठारहवीं बैठक में भाग लिया था और भारत की तरफ से जो डेलीगेशन गई थी उसको लीड किया था सॉलिसिटर जनरल तुषार मेहता ने, ठीक है। एससीओ के ये जो प्रोसिक्यूटर्स की जनरल मीटिंग है 2021 में, वो इंडिया होस्ट करने वाला है, ये भी एक बार एक बात ध्यान रखिएगा। भारत अमेरिका का टू प्लस टू जो ये मिनिस्टीरियल डायलॉग होता है, ये नई दिल्ली स्थित हैदराबाद हाउस में जो ये कंडक्ट हुआ था, ठीक है। तो इसमें भारत की तरफ से रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह और विदेश मंत्री एस जयशंकर पार्टिसिपेट कर रहे हैं। वहाँ इनके काउंटर पार्ट्स हैं मार्क ओशो और Mike Pompeo, Mike Pompeo, Mark Osho. छठवां ब्रिक्स संसदीय मंच का वर्चुअल माध्यम से आयोजन हुआ था और रूसी सांसद रूसी संसद के अध्यक्ष वॉचल, इनका जो भी नाम है, वॉचस्लाव वोलोदवीन की अध्यक्षता में हुआ था। भारत का जो डेलीगेशन है उसको लीड किया था हमारे स्पीकर ओम बिरला ने, ठीक है। और इस समिट की थीम थी, हम लोग कह सकते हैं, BRICS partnership in interest of global stability, general safety and innovation growth, parliamentary dimension. Ranks reports index देख लेंगे यहाँ पर। फोर्ब्स की रिच लिस्ट इंडिया की आ चुकी थी और इसमें आप आंख बंद करके बता सकते हैं कि टॉप पर कौन है। मुकेश अंबानी बने हुए हैं, फिर गौतम अडानी हैं उनके नीचे, फिर शिव नादर हैं, फिर राधा कृष्ण दमानी है, फिर हिंदुजा ब्रदर्स हैं। ये इनकी वर्थ दी हुई है, ठीक है। फोर्ब्स में मतलब फोर्ब्स इंडिया के लिस्ट में सबसे अमीर व्यक्ति भारत के मुकेश अंबानी। उसके बाद असमानता घटाने की प्रतिबद्धता सूचकांक यानी commitment to reducing inequality C R I index Oxfam International इसको जारी करता है। टॉप पर इन्होंने रखा है नॉर्वे को, फिर जब हमने देखी टॉप फाइव अप कर दिया है क्योंकि आजकल यूपीपीसीएस जो है फाइव तक भी पूछ लेता है और आखिरी के भी पूछ लेता है। भारत की रैंक है इसमें एक सौ उनतीसवीं, बहुत ज़रूरी है आपको याद रखना। भारत को हमेशा ही रैंक ये खराब ही देते हैं, ठीक है। लास्ट पर इन्होंने रखा है साउथ सूडान को। मतलब ये ऐसा एक इंडेक्स है जो ये मेजर करता है कि कोई भी देश कितना प्रतिबद्ध है अपने यहाँ पर लैंगिक असमानताओं को घटाने के लिए, ठीक है। तो यानी कि इनके हिसाब से भारत कोई प्रयास नहीं कर रहा है। नॉर्वे टॉप पर, डेनमार्क सेकंड पर, जर्मनी थर्ड पर, बेल्जियम फोर्थ पर, फिनलैंड फिफ्थ पर। मतलब ये इंडेक्स जो है जेंडर इक्वलिटी और जो जनरल इनइक्वलिटी घटाने के लिए जो देश प्रयास कर रहे हैं उनको रैंक देता है। आगे बढ़ते हम लोग, ग्लोबल हंगर इंडेक्स आ चुका है, करसन वर्ल्ड वाइड और वेल्ट हंगर लाइफ द्वारा ये संयुक्त रूप से जारी किया जाता है। और इसमें हम देखेंगे साथ ही साथ इंडिया के रैंक के साथ साथ हमारे पड़ोसी देशों की रैंक कितनी है, क्योंकि कई बार जब आप ये अपने लॉन्ग आंसर लिखते हैं तो ये सब कोट करने में काफ़ी अच्छा आंसर बन जाता है। जहाँ पर फूड सिक्योरिटी वगैरह पर आप लिखेंगे तो लास्ट पोजीशन पर इन्होंने रखा है चैड को, ठीक है। चैड जो लैंड लैंडलॉक्ड कंट्री है अफ्रीका का, उसको आखिरी पर रखा है इन्होंने, ठीक है। उसके बाद इसमें भारत को रैंक इसमें मिली है चौरानबेवीं और स्कोर है ट्वेंटी सेवन पॉइंट टू सौ में से। तो भारत की रैंक जरूर ध्यान रखिएगा, चौरानबेवीं है, पूछी जा सकती है। इस बार का जो ग्लोबल हंगर इंडेक्स आया है उसमें एक जो आ, कह सकते हैं एनिमलस एनिमली आपको देखने को मिल रही है। इस बार एक से सत्रह तक कंट्रीज़ को एक आज अलग तरीके से रैंक दिया है, मतलब one two three four five six seven ऐसे नहीं दिया है। टॉप सत्रह कंट्रीज़ को वन टू सेवनटीन रैंक दिया गया है, जिसमें Belarus, Bosnia Herzegovina, Brazil, Chile, China, Costa Rica, Croatia, Cuba, Estonia, Kuwait, इस तरीके से। मतलब वन से सेवनटीन तक निर्धारित ही नहीं है। रैंकिंग जो है एटीन से चालू होती है यहाँ पर, ठीक है। तो इस तरीके से आप याद रखेंगे। तो मतलब फर्स्ट वगैरह आपको याद ही नहीं रखना है, आपको इंडिया के रैंक जरूर याद रखनी है इसमें 94। एशिया पावर इंडेक्स 2020 है, सिडनी स्थित जो लॉवी इंस्टीट्यूट है उसके द्वारा दिया गया है। शीर्ष स्थान पर अमेरिका है, ठीक है, 81.6 के स्कोर के साथ, और पापुआ न्यू गिनी जो है ये अंतिम स्थान पर है, ठीक है। कुल मिलाकर 26 कंट्रीज को रैंक किया था इन्होंने। भारत की रैंक इसमें चौथी है, ठीक है, इंडिया रैंक है फोर्थ, ये याद रखिएगा। पाकिस्तान की रैंक इसमें दी हुई है फिफ्टींथ, ऑस्ट्रेलिया की दी हुई है सिक्सटीन्थ, ठीक। उसके बाद इंटरनेशनल माइग्रेशन आउटलुक रिपोर्ट आई है, ये organisation for economic cooperation and development OECD के द्वारा जारी की जाती है। टॉप पर है चाइना, फिर है भारत, फिर है रोमानिया। मतलब ये मेज़र करता है कि एक साल में कितने माइग्रेंट जो है किस देश से गए हैं, जिस देश से सबसे ज़्यादा माइग्रेंट जाते हैं उसको टॉप पर रखा जाता है। तो चाइना फर्स्ट पर, भारत सेकंड पर, रोमानिया थर्ड पर, ठीक है। भारतीय पर्यटन सांख्यिकी 2020 पर्यटन मंत्रालय के द्वारा जारी किया जाता है। उत्तर प्रदेश में लगभग इसमें बता रहे हैं कि करीब तिरपन दशमलव छः करोड़ देशी पर्यटक यानी घरेलू पर्यटक आए थे उत्तर प्रदेश में, और घरेलू पर्यटकों को आकर्षित कर, करने के मामले में उत्तर प्रदेश पूरे प्रदेशों की लिस्ट में टॉप पर है, फिर तमिलनाडु है, फिर आंध्र प्रदेश है। विदेशी पर्यटकों को आकर्षित करने के मामले में शीर्ष पर है तमिलनाडु, ठीक है। अड़सठ लाख विदेशी यहाँ पर आए थे 2019-2020 में। ये सब आंकड़े पूछ लिए जाते हैं, इनको याद रखिएगा। महाराष्ट्र जो है सेकंड सेकंड नंबर पर है, उत्तर प्रदेश थर्ड पर है विदेशी पर्यटकों को आकर्षित करने के मामले में। वर्ल्ड्स बेस्ट एम्प्लॉयर 2020 की फोर्ब्स ने लिस्ट जारी की थी, जो हर साल आती है। वर्ल्ड्स बेस्ट एम्प्लॉयर का मतलब क्या है कि जहां पर सबसे ज़्यादा लोग काम करना चाहते हैं। तो इसमें कैटेगरीज होती हैं, जैसे भारतीय सार्वजनिक उपक्रमों की लिस्ट में, यानी कि भारत के पीएसयूज की लिस्ट में जो सबसे ज़्यादा आकर्षित करते हैं लोगों को वो है एम्प्लॉयर एनटीपीसी।
याद रखिएगा। दक्षिण कोरिया का जो सैमसंग ग्रुप है वहाँ पर पूरे विश्व के लोग काम करना चाहते हैं, यानी पूरे विश्व में सबसे बेस्ट एम्प्लॉयर उन्होंने कहा है सैमसंग को, ठीक। उसके बाद भारत में प्राइवेट इंडस्ट्रीज़ की सूची में एच सी एल टेक्नोलॉजीज़ को शीर्ष पर रखा है, यहाँ पर लोग काम करना चाहते हैं सबसे ज़्यादा। पूरे विश्व के मामले में 30वें स्थान पर है, भारत में प्रथम पर है। बैंकिंग क्षेत्र में भारत में एच डी एफ सी सबसे बेस्ट एम्प्लॉयर है इनके हिसाब से, और वैश्विक स्तर पर ये एक सौ छिहत्तरवें स्थान पर है। अनीमिया मुक्त भारत सूचकांक यहाँ पर जारी किया गया है। अनीमिया मुक्त भारत इंडेक्स केंद्रीय स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय ने यूनिसेफ के साथ मिलकर के इसको जारी किया है। हरियाणा देश के 28 राज्यों में से शीर्ष पर है, ठीक है, जहां पर अनीमिया एलिमिनेशन का काम तेजी से चल रहा है, ये आप याद रख सकते हैं। अब mcq सेक्शन की तरफ आते हैं। कोई भी न्यूज़ अगर यदि ऐसी है जो इन सभी सेक्शंस में नहीं आ पाई है तो उसे हम mcq सेक्शन में डिस्कस कर लेंगे।
मोस्ट इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज यहाँ पर हम लोग देखेंगे। पहला यहाँ पर क्वेश्चन है कि कौन सा कथन यहाँ पर सही है। मुंबई के नगर पालिका कमिश्नर इकबाल सिंह चाहल को पंचशील फाउंडेशन द्वारा वैश्विक कोविड क्रूसेडर अवार्ड 2020 से सम्मानित किया गया है, ये करेक्ट है। उसके बाद है कि प्राइम मिनिस्टर जी ने रिलीज किया है सौ रुपये का कमेमोरेटिव सिक्का, यानी कि आपका स्मारक सिक्का जारी किया है विजय राजे सिंधिया के लिए। तो दोनों सही है यहाँ पर, आंसर हो जाएगा इसमें बोथ वन एंड टू। हाल ही में किस बैंक ने तमिलनाडु के मछुआरों के लिए किसान क्रेडिट कार्ड ऋण योजना शुरू की है? इसके तहत वर्किंग कैपिटल दो लाख रुपए तक का सात परसेंट पर एनम के ब्याज पर प्राप्त किया जा सकता है। उस बैंक का नाम बताना है। इंडियन बैंक ने ये स्कीम शुरू की है तमिलनाडु में, ऑप्शन नंबर बी। हाल ही में एफएटीएफ ने घोषणा की है कि पाकिस्तान फरवरी 2021 तक आतंकवाद का वित्त पोषण करने वाले देश के रूप में ग्रे लिस्ट में बना रहेगा, ठीक है। ये एक इंपॉर्टेंट न्यूज़ है जो आपको याद रखनी है। और एफएटीएफ की स्थापना कब हुई थी ये आपसे पूछ रहे हैं, स्टैटिक क्वेश्चन। इसका आंसर हो जाएगा आपका जुलाई 1989, option number A. Fourth world conference on women Beijing plus twenty five, ये कॉन्फ्रेंस में इंडिया को रिप्रेजेंट किया था स्मृति जुबिन ईरानी ने, सही है ये। उसके बाद है कि इसकी थीम थी accelerating the realisation of gender equality and empowerment for all women and girls, ये भी सही है। आंसर हो जाएगा इसका सी, बोथ करेक्ट होगा यहाँ पर। इसकी थीम और इसकी वेन्यू जरूर ध्यान रखिएगा, ठीक है। वैसे तो ऑनलाइन हुआ था, लेकिन इसकी जो ये थीम है बीजिंग प्लस ट्वेंटी फाइव, इसको याद रखिएगा। सड़क मरम्मत के लिए पथश्री अभियान शुरू किया गया है, किस राज्य सरकार ने इसको शुरू किया है? तो राज्य सरकार का नाम है पश्चिम बंगाल, यानी कि अपनी सड़कों की मरम्मत के लिए अभियान है पथश्री अभियान। कौन सा स्टेटमेंट यहाँ पर सही है? हाल ही में भारत नेट परियोजना के तहत 5000 ग्राम पंचायतों को सैटेलाइट ब्रॉडबैंड से जोड़ने के लिए ह्यूज कम्युनिकेशंस इंडिया का चयन किया गया है, सही है ये। उसके बाद यूनियन मिनिस्टर जितेंद्र सिंह ने रिप्रेजेंट किया था फर्स्ट मिनिस्टीरियल लेवल मीटिंग जो हुई थी G twenty anti corruption working group की, ये भी सही है। आंसर हो जाएगा यहाँ पर both one and two C.
अगला क्वेश्चन है कि 5 October 2020 को कोलंबियाई युवा कार्यकर्त्री मेरलिन वेरगरा पेरेज को यूएनएचसीआर का द्वारा वर्ष 2020 के नेल्सन शरणार्थी पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। ये क्या करती हैं? यौन शोषण का शिकार हुए बच्चों की मदद करती हैं। तो ये सही है, ये पुरस्कार इसलिए इनको मिला है। उसके बाद है कि recently defence minister Rajnath Singh ने defence India startup challenge four launch किया है। इसका जो थीम है डिफेंस एक्सीलेंस इकोसिस्टम। तो दोनों सही है यहाँ पर स्टेटमेंट, आंसर हो जाएगा हमारा सी, यानी कि बोथ करेक्ट, सी। अगला क्वेश्चन है, नवंबर 2020 में चाइनीज कंपनी ओरिजिन स्पेस द्वारा विश्व का पहला क्षुद्र खनन रोबोट भेजा जाएगा स्पेस में, यानी कि आपका पेटी माइनिंग रोबोट, ठीक है, करेक्ट है ये। उसके बाद है कि इंडियन आर्मी ने एस ए आई नाम का सिक्योर एप्लीकेशन फॉर इंटरनेट जारी किया है, ये हम देख ही चुके हैं। और निहाल सरीन जो है, इन्होंने चेस डॉट कॉम के द्वारा जो ये ऑनलाइन चेस चैंपियनशिप 2020 की है, इसको जीत लिया है। स्पीड ऑनलाइन चेस चैंपियनशिप, ये भी सही है, आंसर हो जाएगा इसमें all of the above correct. Bharat का पहला उन्नत विनिर्माण हब की स्थापना तमिलनाडु में विश्व आर्थिक मंच और गाइडेंस द्वारा संयुक्त रूप से की जा रही है, ठीक है। एडवांस मैन्युफैक्चरिंग हब ये खुलेगा, India first advance manufacturing hub Tamil Nadu में, ठीक है। वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम इसमें सपोर्ट कर रहा है, ये भी सही है। उसके बाद है कि नेपाल के कैबिनेट ने अप्रूव किया है कैपिटल पनिशमेंट, जो रेप केसेस में होंगे वो हाईएस्ट पनिशमेंट जो है वो फांसी की सजा या मौत की सजा दी जाएगी। ये बांग्लादेश के कैबिनेट ने किया है अनाउंस, आपने सुना होगा इसको। नेपाल ने नहीं किया है, तो ये वाला हो जाएगा स्टेटमेंट रॉन्ग हमारा, आंसर हो जाएगा इसमें only one, only one. The first sea plane service in India, तो भारत में पहली सी प्लेन सेवा सरदार वल्लभ भाई पटेल की जन्मतिथि की वर्षगांठ पर 31 October 2020 को गुजरात में शुरू की गई है, करेक्ट है। उसके बाद है कि पहली बुक जो है द खालिस्तान कॉन्स्पिरेसी, ये लिखी है जी बी एस सिद्धू ने, सिंधु ने, सिद्धू ने, सॉरी जी बी एस सिद्धू ने, तो दोनों ही सही है आंसर, इसमें आंसर हो जाएगा सी, वन एंड टू। उसके बाद है कि हाल ही में नाबार्ड ने किस राज्य के 2000 गांवों में वॉश यानी कि वाटर सैनिटाइजेशन एंड हाइजीन पर साक्षरता को बढ़ाने के लिए एक स्वच्छता साक्षरता अभियान शुरू किया था, यानी कि सैनिटाइजेशन लिटरेसी ये कैंपेन, ये कहाँ चलाया गया था? कर्नाटक में। किसने चलाया था? नाबार्ड ने। नाबार्ड के हेड कौन है इस समय? गोविंद राजुलू चिंटला। कौन सा कथन सही है बताना है आपको। तो पहला कथन कह रहा है कि इंडिया ने 15 मिलियन यूएस डॉलर्स जो है दिए हैं श्रीलंका को बौद्ध संबंधों को बढ़ावा देने के लिए, ये सही है, पहला वाला करेक्ट। उसके बाद है कि गांधी जयंती के उपलक्ष्य में फिल्म्स डिवीजन ऑफ इंडिया ने गांधी फिल्मोत्सव ऑनलाइन का आयोजन किया था, ये भी करेक्ट है। उसके बाद है कि शेखर कपूर को एफ टी I I society का नया अध्यक्ष बनाया गया है, ये हम नियुक्तियों में देख ही चुके हैं। आंसर तीनों सही हो रहे हैं इसमें, स्टेटमेंट तीनों सही हो रहे हैं, मतलब आंसर हो जाएगा डी।
आईएसए की तीसरी बैठक के बारे में आपको बताना है, सही कथन क्या है। भारत एवं फ्रांस को अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन के अध्यक्ष और सह अध्यक्ष के रूप में चुना गया है, यानी चेयरपर्सन, मतलब ये चेयरमैन और को चेयरपर्सन, को चेयर करेंगे इंडिया और फ्रांस जो है रिस्पेक्टिवली, ये कहा गया है, सही है, ठीक है। इंडिया एक बार फिर से चेयरपर्सन आईएसए का, यानी इंडिया के पास चेयर होगी और को चेयर होगी फ्रांस के पास। उसके बाद है कि the third meeting international solar alliance की जो हुई थी, इसमें मिनिस्टर्स जो है चौंतीस कंट्री के शामिल हुए थे जो इंटरनेशनल सोलर अलायंस के मेंबर हैं, सही है ये दोनों स्टेटमेंट, आंसर हो जाएगा इसमें सी, बोथ करेक्ट। धरणी पोर्टल किसने जारी किया है? सूचना प्रौद्योगिकी सेवाओं का उपयोग करने वाला भूमि पंजीकरण के लिए राज्य जो है तेलंगाना, इसने ये धरणी पोर्टल चालू चालू किया है। बी। भारत आसियान ट्रैक 1.5 जो डायलॉग हुआ था, इसके संबंध में गलत कथन आपको चुनना है। पहला है कि इसका आयोजन हुआ था बेंगलुरु में, यही कथन गलत है, इसका आयोजन बेंगलुरु में नहीं हुआ था, दिल्ली में हुआ था, तो ये हो गया रॉन्ग। बाकी ये सही है, साइबर इश्यूज पर केंद्रित था और इसका आयोजन भारत के विदेश मंत्रालय और आसियान देशों के ऑब्जर्वर रिसर्च फाउंडेशन ने किया था, ओआरएफ ने। हमारा आंसर हो जाएगा इसमें फर्स्ट ओनली, इनकरेक्ट, केवल एक। अगला हमारा क्वेश्चन है कि हाल ही में भारत और जापान को सिग, आ, सिग्नल इंटेलिजेंस में संयुक्त सहयोग के लिए जो फाइव आईज इंटेलिजेंस अलायंस में शामिल किया गया है, कौन सा देश जो है फाइव आईज इंटेलिजेंस अलायंस में शामिल नहीं है? फाइव आईज का मतलब है पांच कंट्रीज, तो कौन सा कंट्री इन फाइव आईज में नहीं है, ये इसमें कुल मिला के बताना है। रशिया नहीं शामिल है इसमें, option number C. Five eyes international alliance कौन कौन से हैं? इंटेलिजेंस अलायंस सॉरी, ये कौन कौन से हैं? Australia, Canada, New Zealand, Britain और यूएस, इंडिया, जापान। ठीक, एक बार फिर से बता दे रहे हैं, Australia, Canada, New Zealand, Britain और संयुक्त राज्य अमेरिका। भारत और जापान नए जुड़े इसमें सदस्य हैं। ठीक है, हाल ही में किस राज्य सरकार ने दस हजार युवाओं को स्वरोजगार उपलब्ध कराने के लिए मुख्यमंत्री सौर स्वरोजगार स्वरोजगार योजना की शुरुआत की है? मुख्यमंत्री सौर स्वरोजगार योजना की शुरुआत की है उत्तराखंड ने, ऑप्शन नंबर डी। लाभार्थी को 25 किलोवाट के सौर संयंत्र जो है आवंटित इसमें किए जाएंगे। अगला यहाँ पर क्वेश्चन है कि हाल ही में किस राज्य सरकार ने किसानों की आजीविका में सुधार करने की दृष्टि से राज्य में उच्च मूल्य वाली सब्जियों यानी हाई वैल्यू वेजिटेबल्स के लिए इजराइल के सहयोग से सेंटर ऑफ एक्सीलेंस स्थापित करने की घोषणा की है? तो इजराइल के सहयोग से सेंटर ऑफ एक्सीलेंस स्थापित किया जाएगा मेघालय में हाई वैल्यू वेजिटेबल्स के लिए, सी। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट दोनों स्टेटमेंट है। पहला वाला काफ़ी इंपॉर्टेंट है। 15 October 2020 को मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स ने अनाउंस किया था कि वो किलो क्लास की सबमरीन जो है आईएनएस सिंधुवीर म्यांमार को देंगे। ठीक है, ये इंपॉर्टेंट है, बहुत करेक्ट है ये। उसके बाद है कि छः स्वच्छता के छः साल बेमिसाल स्वच्छ भारत मिशन जो है अर्बन वाला, उसके छः साल जो पूरे हुए हैं 2014 में दो October को शुरू हुआ था, दो October 2020 को छः साल इसने पूरे किए। तो ये इसकी थीम थी, छः साल जो हमने सेलिब्रेट किए। दोनों स्टेटमेंट सही है, आंसर हो जाएगा इसमें सी, बहुत करेक्ट। भारत ने चीनी निवेशों के परीक्षण हेतु एक निगरानी समिति का गठन किया है, इसमें अध्यक्ष कौन है ये बताना है। तो अध्यक्ष हैं Ajay Bhalla, option number B. कौन सा कथन यहाँ पर आपका रॉन्ग है ये बताना है। पहला है कि रेड लाइट ऑन गाड़ी ऑफ, ये जो कैंपेन चलाई गई है ये दिल्ली सरकार ने पॉल्यूशन के मद्देनजर चलाई है, करेक्ट है। मतलब जब रेड लाइट हो जाए तो अपना इंजन ऑफ कर दें, पॉल्यूशन नहीं फैलेगा। उसके बाद गोवा ये पहला स्टेट बन गया है, पहला देश का पहला ऐसा स्टेट बन गया है जिसमें हर पब्लिक स्कूल में हाई टेक क्लासरूम उपलब्ध है। तो ये रॉन्ग है, ये गोवा नहीं है, ये क्लेम किया है कि केरल ऐसा स्टेट बन गया है जहाँ पर हर पब्लिक स्कूल में हाईटेक क्लासरूम है। तो गोवा नहीं होगा, केरला होगा, केरल। तो ये वाला रॉन्ग हो गया हमारा और यही हमारा आंसर हो जाएगा बी। थर्ड वाला करेक्ट है, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने डिकेड ऑफ हेल्दी एजिंग के रूप में 2020-2030 को नामित किया है, ठीक है, डिकेड ऑफ हेल्दी एजिंग। और जो ये डिकेड वाली प्रश्न है ये जो है 2030 तक भी पूछा जा सकता है, समझ लीजिए आप जब जब पीसीएस का पेपर होगा आपको लगेगा कि ये आपको पता होना चाहिए। 2020-2030 है, डब्ल्यू एच ओ के द्वारा डिकेड ऑफ हेल्दी एजिंग कभी भी पूछा जा सकता है ये। फर्स्ट वाला इसमें करेक्ट है, सेकंड वाला नॉट करेक्ट है, थर्ड वाला करेक्ट है। हाल ही में भारत सरकार द्वारा अनुशंसित कितने समुद्र तटों को अंतर्राष्ट्रीय ब्लू फ्लैग प्रमाणन प्राप्त हुए हैं? तो ये नंबर आपको याद रखना है आठ, और उनके नाम भी हमने नीचे दे दिए, आप चाहें तो इनका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। ये क्वेश्चन भी पूछा जा सकता है कि कौन सा नहीं शामिल किया गया है। आपसे मैं क्वेश्चन पूछता हूँ 2018 करंट अफेयर का, अगर आप रेगुलर स्टूडेंट है तो आपको पता होना चाहिए। हमको ये बताइए कमेंट करके कि जो पहला ब्लू फ्लैग बीच है भारत का वो कौन सा है, किस स्टेट का वो आपका बीच है जिसको ब्लू फ्लैग सर्टिफिकेशन सबसे पहले भारत में मिला था। हाल ही में मिशन शक्ति की शुरुआत की गई थी उत्तर प्रदेश सरकार के द्वारा, ये करेक्ट है पहला। फिर है कि ये कैंपेन था अवेयरनेस क्रिएट करने के लिए, क्राइम अगेंस्ट वुमेन को टैकल करने के लिए पूरे पिछहत्तर जिलों में अभियान चलाया गया था, करेक्ट है। इस ओकेजन पर गवर्नर ने, जो कि आनंदीबेन पटेल हैं इस समय, उन्होंने पिंक स्कूटी और four wheeler women police vehicles जो है जो फ्लैग ऑफ किए थे सेफ सिटी प्रोजेक्ट के तहत, ठीक है। तो इसमें तीनों स्टेटमेंट करेक्ट है, ऑल ऑफ the above यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। ये यूपी करंट अफेयर का क्वेश्चन है कि हाल ही में उत्तर प्रदेश के किस शहर में मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जी ने वन्य प्राणी सप्ताह जो हुआ था के समापन पर वर्चुअल माध्यम से जटायु गिद्ध संरक्षण केंद्र का शिलान्यास किया है। कहाँ पर किया है ये? महाराजगंज डिस्ट्रिक्ट में किया है, ऑप्शन नंबर सी।
इन्होंने एक रिसर्च बुक भी जारी की थी, गढ़ा कॉरिडोर, जो कंजर्वेशन ऑफ वल्चर्स पर आधारित है, ठीक है। उसके बाद हम देखेंगे यहाँ पर अगला क्वेश्चन है आपका कि निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है। असम सरकार ने पर्यटन संजीवनी योजना की घोषणा की है, करेक्ट। इंडियन बैंक ने पेपरलेस वर्किंग माहौल बनाने के लिए आईबी नोट, जो आईबी नोट सुविधा शुरू की है। विश्व बैंक विकास समिति प्लीनरी की एक सौ दूसरी बैठक में भारत का प्रतिनिधित्व किया था निर्मला सीतारमण ने। थर्ड स्टेटमेंट काफ़ी इंपॉर्टेंट है हमारे लिए कि वर्ल्ड बैंक की डेवलपमेंट कमेटी प्लीनरी की 100 सेकेंड मीटिंग हुई थी, उसमें इंडिया को रिप्रेजेंट किया था निर्मला सीतारमण जी ने। तीनों स्टेटमेंट यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा all of the above D. Wrong statement यहाँ पर बताना है। पहला स्टेटमेंट है कि यूनियन मिनिस्टर पीयूष गोयल जी ने नौगढ़ रेलवे स्टेशन का नाम सिद्धार्थ नगर रेलवे स्टेशन कर दिया है। ये काफ़ी न्यूज़ में हम सुन रहे थे सितंबर से ही, करेक्ट है। हैदराबाद जो है पहला एयरपोर्ट बन गया है जो ई बोर्डिंग फैसिलिटी जो है इंटरनेशनल ट्रैवलर्स के लिए जो है इंट्रोड्यूस कर चुका है। प्रदीप कुमार रावत जो है इंडियन एम्बेसडर बने हैं नीदरलैंड के लिए, ये हम देख चुके हैं नियुक्तियों में, नीदरलैंड के लिए बने हैं ना कि न्यूजीलैंड के लिए, तो ये वाला नॉट करेक्ट हो जाएगा। हमारा आंसर बनेगा यहाँ पर ओनली थ्री, केवल तीन। अभी आरबीआई ने सिक्स पब्लिक बैंक्स को जो सेकंड जो आपकी शेड्यूल है आरबीआई की, आरबीआई एक्ट की, उससे बाहर कर दिया छह बैंकों को। कौन सा बैंक उस बाहर किए गए बैंक में शामिल नहीं है, ये बताना है आपको। तो एचडीएफसी को छोड़कर ये तीनों बाहर कर दिए गए हैं। जो छह बैंक बाहर किए गए हैं उनकी लिस्ट एक बार देख लीजिए। Syndicate bank, Oriental Bank of Commerce, United Bank of India, Andhra Bank, Corporation Bank और इलाहाबाद बैंक। हाल ही में CSIR Central Drug Research Institute Lucknow ने युवा शोधकर्ताओं को दवाओं की खोज और उसके विकास के लिए किए गए उत्कृष्ट योगदान के लिए किन लोगों को सी डी आर आई अवार्ड 2020 से सम्मानित किया है, ये बताना है हमको। तो तीन साइंटिस्ट सम्मानित किए गए हैं, बुशरा अतीक, डॉक्टर सुरजीत घोष और रवि मंजीथिया। तो आंसर हो जाएगा इसमें C, one two and three. अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है। World economic outlook update October 2020 के अनुसार भारतीय अर्थव्यवस्था 2020 में माइनस दस दशमलव तीन प्रतिशत संकुचित होगी। करेक्ट है ये, ये आउटलुक अपडेट ने, वर्ल्ड इकोनॉमिक आउटलुक ने, आउटलुक ने सही ये फिगर दिया है कि इतनी सही संकुचन होगा। पुडुचेरी एयरपोर्ट जो है पूर्णतः सौर ऊर्जा से संचालित होने वाला भारतीय विमानपत्तन प्राधिकरण का पहला हवाई अड्डा बना है। ध्यान रखिएगा वर्डिंग्स को, एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया का पहला हवाई अड्डा है जो फुली सोलर पावर्ड हुआ है। अगर आपसे पूछ लें कि भारत का और पूरे विश्व का सबसे पहला पूरी तरीके से सौर ऊर्जा से संचालित होने वाला एयरपोर्ट कौन सा है, तो वो है कोची इंटरनेशनल एयरपोर्ट। ध्यान रखिएगा बहुत कायदे से, ये पुरानी चीज़ें पूछ पूछ ली जाती हैं आजकल। कोची इंटरनेशनल एयरपोर्ट जो है पूरे विश्व का ही नहीं, मतलब पूरे भारत का ही नहीं, पूरे विश्व का पूरी तरीके से सौर ऊर्जा से संचालित होने वाला पहला एयरपोर्ट है। ये एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया का ये एयरपोर्ट पुडुचेरी का हाल में शामिल हुआ है। दोनों स्टेटमेंट यहाँ पर सही है, आंसर हो जाएगा C, both one and two.
कोची इंटरनेशनल एयरपोर्ट को चैंपियन ऑफ अर्थ पुरस्कार भी मिला था इनोवेशन की कैटेगरी में 2018 में, आपको अगर याद हो। भारत में इको टूरिज्म को बढ़ावा देने के उद्देश्य से 5 October 2020 को national mission for clean Ganga, भारतीय वन्यजीव संस्थान और वन विभाग द्वारा संयुक्त रूप से गंगा डॉल्फिन दिवस के अवसर पर माई गंगा माई डॉल्फिन अभियान शुरू किया गया था। इस अभियान के तहत डॉल्फिन सफारी कहाँ स्थापित नहीं की जाएगी बताना है। तो तीन राज्यों में स्थापित की जाएगी, राजस्थान में नहीं की जाएगी, ऑप्शन नंबर सी। ठीक है, तो छह स्थान कौन कौन से हैं? कहलगांव बिहार है, ये bpsc के लिए काफ़ी ज़रूरी फैक्ट है। कहलगांव बिहार में स्टैब्लिश होगी। बिजनौर, ब्रजघाट, प्रयागराज, वाराणसी उत्तर प्रदेश में, बंडेल नाम की जगह पर पश्चिम बंगाल में डॉल्फिन सफारी खुलेंगी। आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं चाहें तो। हाल ही में केंद्र सरकार ने टेलीकॉम स्पेक्ट्रम आवंटन प्रक्रिया को कारगर बनाने के लिए सचिवों का एक पैनल गठित किया है। तो हमको बताना है कि इस पैनल का अध्यक्ष कौन है, कौन इसकी अध्यक्षता कर रहा है। ये कर रहे हैं राजीव गौबा, ऑप्शन नंबर बी। हाल ही में किस देश ने नए समुद्री निगरानी ड्रोन सी गार्जियन का परीक्षण किया? सी गार्जियन ड्रोन है जापान का, ऑप्शन नंबर ए। हाल ही में केंद्रीय मंत्रिमंडल ने वित्त वर्ष 2023-24 तक पाँच वर्षीय, पाँच वर्ष की अवधि के लिए यूटी जो है जम्मू कश्मीर और लद्दाख को दीनदयाल अंत्योदय योजना राष्ट्रीय ग्रामीण आजीविका मिशन डे एन आर एल एम जो है इसके तहत कितने रुपए की मंजूरी प्रदान की है? तो ये मंजूर हुए हैं 520 करोड़ रुपए, option number C. Stars project के बारे में बताना है। केंद्रीय मंत्रिमंडल ने स्कूली शिक्षा में सुधार हेतु विश्व बैंक से वित्तीय सहायता प्राप्त स्टार्स परियोजना के कार्यान्वयन हेतु मंजूरी प्रदान कर दी है। इस परियोजना की कुल लागत राशि होगी सत्तावन सौ अट्ठारह करोड़ रुपए। विश्व बैंक ने इस परियोजना हेतु 500 मिलियन अमेरिकी डॉलर की सहायता प्राप्त की है। मतलब विश्व बैंक जो है इसमें 500 मिलियन यूएस डॉलर्स देगा। तो सही है यहाँ पर D, all of the above correct है। और स्टार्स का फुल फॉर्म देख लेंगे, strengthening teaching learning and results for states. Hindustan zinc limited जो है कंट्री का लार्जेस्ट जिंक प्रोड्यूसिंग कंपनी है, इसने एक एग्रीमेंट साइन किया है गुजरात सरकार के साथ कि 300 केजी एनुअल कैपेसिटी का स्मेल्टर प्लांट लगाएँगे। कहाँ पर लग-, लगाया जाएगा आपको बताना है, तो ये लगाया जाएगा तापी पर, ऑप्शन नंबर ए है। हाल ही में नासा के तीन छात्रों द्वारा विकसित nano satellite India, Indian sat launch करने की घोषणा की गई है। और ये तीनों छात्र जो है किस राज्य से संबंधित हैं? ये आते हैं तमिलनाडु से, ऑप्शन नंबर सी। हाल ही में शास्त्र विश्वविद्यालय डीम्ड यूनिवर्सिटी के द्वारा जो हर साल शास्त्र रामानुजन पुरस्कार दिया जाता है रामानुजन के बर्थडे पर, इस वर्ष ये किसे मिला है? ये मिला है प्रिंसटन यूनिवर्सिटी यूएसए और Hebrew university of Jerusalem Israel के डॉक्टर शाई एवरा को। यह हर साल एक मैथमेटिशियन को दिया जाता है मैथमेटिक्स के क्षेत्र में उत्कृष्ट कार्य करने के लिए। आंसर हो जाएगा इसमें C, both one and two. अगला क्वेश्चन है कि पार्टीज पब्लिशिंग इंडिया द्वारा एक पुस्तक mister prime minister we shrank the dragon प्रकाशित की गई है। इस पुस्तक के लेखक कौन है? पुस्तक के लेखक हैं आपके Pradeep Guha, option number B.
भारतीय रिजर्व बैंक द्वारा 30 सितंबर 2020 को भारत के विदेशी ऋण के आंकड़े प्रकाशित किए गए। इसके अनुसार जून अंत 2020 तक भारत का विदेशी ऋण कितना था, यानी कि एक्सटर्नल डेट जो है इंडिया की जून एंड तक कितनी थी, ये बताई गई है पाँच सौ चौवन पॉइंट पाँच billion dollars, option number A. कौन से कथन यहाँ पर सही है? भारत ने डेनमार्क के साथ ग्रीन स्ट्रैटेजिक पार्टनरशिप स्थापित करने की घोषणा की है, करेक्ट। तमिलनाडु सरकार ने अस्सी हजार सरकारी स्कूलों में स्मार्ट ब्लैक बोर्ड योजना शुरू की है। उसके बाद है कि भारतीय मूल यानी बिहार से संबंधित बिहार के ओरिजिन के वेवल राम कलावन को हाल ही में सीशेल्स के राष्ट्रपति के रूप में चुना गया है। तीनों स्टेटमेंट सही है, आंसर हो जाएगा इसमें D, all of the above. आगे क्वेश्चन है कि हाल ही में केंद्र सरकार ने ये विवाद से विश्वास स्कीम के लिए भुगतान करने की समय सीमा को कितना बढ़ा दिया है? अब ये कर दिया है इसको इकतीस मार्च 2021 तक, ऑप्शन नंबर बी। आयुष्मान सहकार स्कीम वैसे हम डिस्कस कर चुके हैं स्कीम वाले सेक्शन में। एनसीडीसी के साथ मिलकर के स्वास्थ्य सुविधाओं को स्थापित करने के लिए सरकारी सहकारी समितियों को कुल कितने रुपए का ऋण इसमें दिया जा रहा है, ये अप्रूव किया गया है दस हजार करोड़ रुपए का, ऑप्शन नंबर ए। हाल ही में लॉन्च किए गए कृतज्ञ हैकाथॉन के बारे में आपको बताना है। भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद आईकार ने हाल ही में एक नवीन चुनौती या चैलेंज शुरू किया जिसका नाम है कृतज्ञ। ठीक है, कृषि तकनीक ज्ञान से मिलकर के बनाए कृतज्ञ। ये राष्ट्रीय कृषि उच्च शिक्षा परियोजना के तहत शुरू किया गया है और इसका उद्देश्य कृषि के मशीनीकरण, विशेष रूप से महिलाओं के अनुकूल उपकरणन को बढ़ावा देना है। ठीक है, तीनों स्टेटमेंट यहाँ पर सही है, आंसर हो जाएगा D, all of the above. उसके बाद है कि हाल ही में किस देश ने मालदीव के हुल हमले में 100 बेड के कैंसर अस्पताल और 22,000 सीटों वाले क्रिकेट स्टेडियम बनाने के लिए प्रतिबद्धता व्यक्त की है? इसका आंसर होगा India, option number C, Bharat. हाल ही में महाराष्ट्र केंद्रीय अन्वेषण ब्यूरो की शक्तियों पर लगाम वाले लगाम लगाने वाला तीसरा राज्य बना है। ऐसा पहला कदम किसने उठाया था? ऐसा पहला कदम जो है उठाया गया था आपका आ, करीब वेस्ट बंगाल में, आपको याद होगा ये सब चीज़ें चली थी। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर सही है। एक्चुअली इसमें राजस्थान था पहला सबसे, दूसरा था वेस्ट बंगाल और तीसरा अभी ये महाराष्ट्र इसमें आया है पिक्चर में, तो ये आप याद रख सकते हैं। सबसे पहला केस देखा गया था इस तरीके का राजस्थान में। कौन सा कथन यहाँ पर सही है? भारत से मालदीव के लिए पहला मालवाहक पोत जिसका नाम है एमसीपी लिंज मालदीव के उत्तरी शहर कुल्धुफुशी में पहुंच गया है। ये भारत और मालदीव के बीच प्रत्यक्ष कार्गो फेरी सेवा की पहली यात्रा है और इसे इक्कीस सितंबर को संयुक्त रूप से लॉन्च किया गया था। शिपिंग कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया द्वारा संचालित हिंद महासागर क्षेत्र में पहली फेरी सर्विस भी है। तो तीनों स्टेटमेंट यहाँ पर सही है। ये भारत की पहली फेरी सर्विस थी शिपिंग कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया के द्वारा, तो इसको याद रखिएगा आप। ऑप्शन नंबर यहाँ पर सही होगा डी। इनमें से कोई भी एक फैक्ट पूछा जा सकता है पेपर में। फ्रॉडुलेंट प्रैक्टिसेस या माल प्रैक्टिसेस या फिशिंग स्पूफिंग के खिलाफ आरबीआई ने एक अवेयरनेस कैंपेन चलाया है, तो ये इसको कौन लीड कर रहा है अवेयरनेस कैंपेन को, ये हमको बताना है। तो ये लीड कर रहा है Amitabh Bachchan, option number A.